ये मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं और इन्होंने इस वीडियो में ये तासुर देने की कोशिश की है कि बस बीस ही रकत है, उसके अलावा कोई कुछ नहीं है और आठ रकात tarawee की कोई हैसियत नहीं है। तो आइए देखते हैं कि ये क्या क्या कहते हैं। और इन्होंने इसमें यह भी दावा किया कि कोई अहले हदीस जवाब नहीं देगा और ना कोई देता है। तो आइए देखते हैं कि ये क्या क्या इसमें कह रहे हैं। तो ये वीडियो चलाएं।
tarawee की नमाज क्या काम करना है भाई? और tarawee 20 रकतें हैं, 8 रकतें बोलो नहीं। हज़रत उमर से दो रिवायतें, एक 8 वाली और एक 20 वाली, कि हज़रत उमर ने कितनी, देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने tarawee की कितनी रकतें पढ़ी हैं, कोई बेगुबार हदीस में हमें इसका तज़किरा नहीं मिलता।
देखिए, इन्होंने कहा है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी रकात पढ़ी है किसी हदीस में नहीं मिलता है, या इन्होंने एक लफ्ज़ कहा है बेगुबार, बेगुबार हदीस में नहीं मिलता है। अब ये भारी भरकम अल्फाज बोल के पता नहीं क्या साबित करना चाहते हैं। खुल के कहिए ना, खुल के कहिए, बेगुबार से क्या मतलब है? मतलब ऐसा लफ्ज बोल के कंफ्यूज कर रहे हैं पब्लिक को कि आप कह रहे हैं कि किसी भी बेगुबार हदीस में नहीं मिलता। मतलब हदीस में मिलता है लेकिन आपकी नजर में बेगुबार है वो। आप कहना क्या चाहते हो, इसको खोल के बताओ ना। मतलब कितनी चालाकी से, होशियारी से आपने बेवकूफ बना दिया पब्लिक को। बेगुबार हदीस में नहीं मिलता है। आप ये कहते हैं कि सही हदीस में नहीं मिलता है, अगर इस तरह बोलते तो शायद कोई बोलता है कि भाई हदीस तो है लेकिन इनकी नजर में सही नहीं। तो हकीकत ये है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी रकात पढ़ी हैं, ये दो किताबों में, ये रवायत दो किताबों में मौजूद है, बल्कि और भी कई किताबों मौजूद है। दो अहम किताबें हैं, उसमें एक किताब कौन सी है, सही इब्ने खुज़ैमा, और दूसरी किताब सही इब्ने हिब्बान। सही इब्ने खुज़ैमा, सही इब्ने हिब्बान। ये हजरत फरमा रहे हैं कि बेगुबार हदीस में नहीं मिलता, और ये दो हदीस की किताब ऐसी हैं जिनके मुसन्निफीन ने किताब का नाम ही रखा है सही, यानी कम से कम इन दो मुहद्दिसीन की नजर में तो हदीस सही है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब माने ना माने इनका मसला है। ये बार बार कहते रहते हैं ना कि आज के लोगों की राय मत देखो, जो पुराने उलमा है उनकी क्या राय है, तो उनकी राय क्या है? इमाम इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह की तहकीक है, हदीस सही है। अब मैं अवाम से कहना चाहूंगा कि इमाम इब्न खुज़ैमा की तहकीक आप लेंगे या मुफ्ती साहब की तहकीक लेंगे? ऐसे इमाम इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह वो कहते हैं ये हदीस सही है, अब इमाम इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह की तहकीक लेंगे या इनकी तहकीक लेंगे? बाकी ये दोनों रवायात की डिटेल देखना हो, तफसील देखना हो, इसके अल्फाज, इसका तर्जुमा, इसके रावियों की पूरी बहस, तो जो मेरी किताब है मसनून रकात tarawee, उसमें जाके आप पूरी तफसील दे सकते हैं। बहरहाल मैं यहाँ ये बताना चाहता हूँ कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जो ये कहने की कोशिश की है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी रकात पढ़ी थी, ये किसी हदीस में नहीं आया, ये दो हदीसों में आया हुआ है, दो किताबों में मौजूद है, दोनों किताबें सही के नाम से मुअल्लिफीन ने लिखी हैं, उसमें आठ रकात का बाकायदा जिक्र है। इसलिए ये तासुर देना कि किसी भी हदीस में, यानी किसी बेगुबार हदीस में नहीं, अरे गुबार आपकी नजर में हो सकता है मुफ्ती साहब, आपकी नजर में गुबार हो सकता है, इमाम इब्ने खुज़ैमा रहमतुल्लाह की नजर में कोई गुबार नहीं उस हदीस पर, इमाम इब्ने हिब्बान रहमतुल्लाह की नजर में कोई गुबार नहीं उस हदीस पर। इसलिए ये रवायत सही है, बेगुबार है, बेदाग है, मुहद्दिसीन ने सही करार दिया, इसके रावियों पर बाद के लोगों ने जो भी कुछ जरह करने की कोशिश की है, सबका जवाब उलमा अहले हदीस ने बार बार दे दिया है। इसलिए इस तरह से गोल मोल बात नहीं करना चाहिए, आपको खुल के कहना चाहिए कि हाँ नबी से साबित, नबी से हदीस मौजूद है, लेकिन आपकी तहकीक में सही नहीं है, अइम्मा की तहकीक में सही है।
कितनी पढ़ी है हमें नहीं पता। ये हमें हजरत उमर के अमल से पता चलता है, क्योंकि हजरत उमर बिदती बोलो नहीं हो सकते।
कहते हैं कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी पढ़ी, ये हदीस से नहीं पता चलता, ये हजरत उमर के, उमर रजी Allah ताला अन्हु के अमल से पता चलता है। हम्म, हालांकि मैं आपको बता चुका कि दो हदीस मौजूद है, लेकिन मुफ्ती साहब उसको गोल कर रहे हैं, उसकी वजाहत नहीं कर रहे हैं और ले जा रहे हैं उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah ताला अन्हु की तरफ। हालांकि खुद उमर इब्नुल खत्ताब, खुद उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah ताला अन्हु से भी जो साबित है, अभी मुफ्ती साहब उसका तज़किरा कर रहे हैं, हम उसकी वजाहत करेंगे, वो भी सिर्फ वित्र समेत ग्यारह रकात, यानी आठ रकात है और वित्र समेत ग्यारह रकात है।
से 20 रकतें पढ़ाई हैं
बीस रकात उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah ताला अन्हु से साबित नहीं है। अब मुफ्ती साहब उसके बारे में कुछ तबसरा करें या देखते हैं उसको।
हजरत उमर ने, तो इसका मतलब नबी ने उन तीन दिन में कितनी पढ़ी थी? और एक ज़ईफ रिवायत में इसका तज़किरा भी है कि नबी ने 20 रकतें पढ़ी हैं,
हाँ, अब देखिए खुद एतराफ कर रहे हैं कि ज़ईफ रवायत में तज़किरा है कि कितनी पढ़ा था, और सही रवायत आपको नजर नहीं आ रही। सही इब्ने खुज़ैमा की सही रवायात में है कि आपने आठ पढ़ी थी, सही इब्ने हिब्बान की रवायत में है कि आपने आठ पढ़ी थी। जो सही रवायात है उनको आप इधर उधर करके उसका नाम ना लेके आप कह रहे हैं ज़ईफ रवायत में, ज़ईफ रवायत तो उससे क्या लेना है, जब सही रवायत मौजूद है तो ज़ईफ, और ज़ईफ रवायत है नहीं, जो बीस rakat tarawee, जो बीस rakat के नाम से जो रवायतें मिलती वो ज़ईफ नहीं, वो मनगढ़ंत है, फैब्रिकेटेड है, उसमें झूठे रवायत है, कज़्ज़ाब रवायत है। आप उसको ज़ईफ के क्या हल्का कर रहे हैं, वो ज़ईफ नहीं, वो झूठ, बहरहाल ज़ईफ हो तो भी उसकी कोई हैसियत नहीं है सही अहादीस की रोशनी में, लेकिन वो ज़ईफ भी नहीं, वो झूठी रवायत है, मनगढ़ंत रवायत है।
क्योंकि जो रावी हजरत उमर से 8 बयान कर रहा है वही कितनी भी बयान कर रहा है, 20 बयान कर रहा है। और जब हम सहाबा के दौर में देखते हैं तो हमें सब जगह 20 नजर आ रही हैं, 8 कहीं भी नजर नहीं आ रही। तो ये कैसे मुमकिन है कि हजरत उमर ने 8 शुरू की हो और कूफा, बसरा, दिमिश्क, शाम, मिस्र सब जगह 20 हो रही हो?
देखिए मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि आ, उमर रजी Allah ताला अन्हु ने बीस rakat जो है जारी कराई थी, यानी बीस rakat का दावा कर रहे हैं, लेकिन ऐसी कोई सही रवायत मौजूद नहीं। सही रवायत जो मुवत्ता की रवायत है उसमें तो आठ rakat जिक्र है, यानी tarawee समेत ग्यारह rakat जिक्र है, आठ का जिक्र नहीं, बीस का जिक्र नहीं। और ये जो मुफ्ती साहब कह रहे हैं ना कि मिस्र में, यमन में, शाम में, यहाँ हर जगह जो है बीस हो रही थी, ये कहाँ लिखा हुआ हर जगह बीस हो रही थी? ये आपके पास कौन सी दलील मौजूद है, यानी किस हवाले की बुनियाद पर आप ये कह रहे हैं कि बीस rakat हर जगह हो रही थी सिर्फ? और आपका कहने का मतलब ये है कि जब पूरे आलम इस्लाम में बीस rakat हो रही है, अब ये मंतिक इनकी देखिए, पूरे आलम इस्लाम में बीस rakat हो रही है तो उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah ताला अन्हु ग्यारह रकत कैसे कर देंगे, ये इनका कहना है। लेकिन सवाल ये कि ये जिस मुकदमे पर अपनी, जिस बुनियाद पर अपनी इमारत खड़ी कर रहे हैं उसको कौन साबित करेगा भाई? ये तो आपका दावा है ना, ये तो आपका दावा है ये कि पूरे आलम इस्लाम में बीस हो रही थी, लेकिन है कहाँ यहाँ पे? यानी कोई सर पर बेगैर सर पैर के आप एक दावा करके अवाम के सामने यह तासुर दे रहे हैं कि ऐसी ऐसा लग रहा है कि पूरी रवायत भरी पड़ी है। हालांकि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक भी सही रवायत मौजूद नहीं कि बीस रकत पड़ी गई। सहाबा रजी Allah ताला अन्हुम में से किसी एक भी सहाबी से साबित नहीं है कि बीस रकत tarawee पड़ी। जब उमर इब्न खत्ताब रजी Allah ताला ने ग्यारह रकात मुअत्ता की रवायत के मुताबिक ग्यारह रकात का हुक्म दिया पढ़ने के लिए, तो उस वक्त जब वहां पे ग्यारह रकात हो रही थी मस्जिद नबी में, तो उसके अलावा आलम इस्लाम में कहीं बीस रकत हो रही हो, इस चीज का सबूत देना मुफ्ती साहब की जिम्मेदारी है। वरना ये तो सिर्फ दावा है, ये तो सिर्फ दावा है कि हर जगह बीस हो रही है तो ये आठ कैसे हो सकती है? अरे बीस कहाँ हो रही है? आप कोई एक तो हवाला बताएं कि बीस हो रही है। आप हो सकता है आप कहें कि आ, बाकी जगहों पे आठ हो रही है, बताओ। अरे भाई आ, बाकी जगहों पे बीस हो रही है, आप बताइए। जब उमर इब्न खत्ताब रजी Allah अन्हु से साबित हो गया मरकजी जगह पर, या जो खिलाफत का मरकज है जब वहां पे साबित हो गया, यानी खलीफा का ये ऑर्डर आ गया कि ग्यारह पढ़ना है, तो जाहिर सी बात है कि जब खलीफा का ऑर्डर आया है, उनकी तरफ से ताकीद आई है, तो पूरे आलम इस्लाम का मसला वही होगा, इल्ला ये कि आप उसके खिलाफ साबित कर दें, इल्ला ये कि आप उसके खिलाफ साबित कर दें। तो उमर इब्न खत्ताब रजी Allah ताला अन्हु ने जो ग्यारह रकात tarawee का हुक्म दिया, सहाबे कराम ने पढ़ा, उसके बरखिलाफ किसी एक भी सहाबी का स्टेटमेंट नहीं है, किसी एक भी सहाबी की कोई सराहत नहीं है कि उसके खिलाफ किसी ने पढ़ी हो या किसी ने कोई एतराज किया हो, किसी ने कोई नक्द किया हो। इस तरह की सूरत हाल पर आप लोग इजमा का दावा करते हैं कि इजमा है, तो हकीकत यह है कि उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला ने जो तादाद मुंतखब की ग्यारह रकात, उस तादाद के बरखिलाफ किसी एक सहाबी ने कोई लफ्ज नहीं कहा और न उसके बरखिलाफ किसी एक सहाबी का कोई अमल किसी सही रवायत से मिलता है।
है कि हजरत उमर से जो 20 वाली रिवायत है वो सही है, 8 वाली सही नहीं है। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि मुवत्ता इमाम मालिक में है 8 रकतों वाली, जो इमाम मालिक ने नकल की है, लेकिन इमाम मालिक खुद 8 का फतवा नहीं, वो खुद 20 से ज्यादा के कायल हैं, वो तो 20 के भी नहीं 36 के कायल हैं।
बस बस ये फरमाते हैं, कहते हैं कि जो आठ रकत वाली रवायत है मुअत्ता में, कहते हैं कि उसके ज़ईफ़ होने की दलील क्या है? कहते हैं कि उसके ज़ईफ़ होने की दलील ये है कि इमाम मालिक रहमुल्लाह खुद उसके खिलाफ हैं। यानी आप बताइए कि इमाम मालिक रहमुल्लाह उसके रावी हैं, थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के लिए मान लें कि इमाम मालिक रहमुल्लाह उसके खिलाफ गए, तो क्या एक मुहद्दिस अगर कोई रिवायत बयान करता है और उसके खिलाफ कोई मौक़िफ़ अपनाता है तो अच्छा वो खिलाफ है कि नहीं वो अभी हम आगे बात करेंगे, लेकिन अगर थोड़ी देर के लिए मान लें कि उसके खिलाफ कोई मौक़िफ़ अपनाता है तो क्या हम ये कहेंगे कि वो रिवायत साबित ही नहीं है? यानी वो बीस वाली रिवायत साबित है, बीस वाली रवायत साबित है क्योंकि उन्होंने जो है आठ वाली रवायत पे अमल नहीं किया। हालांकि बीस का भी यानी किसी ज़ईफ़ रवायत में भी नहीं मिलता है, हमारी मालूमात की हद तक किसी ज़ईफ़ रवायत में भी नहीं मिलता है कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने बीस वाली कोई बात कही हो।
उनकी तरफ मंसूब है, उनकी तरफ ये बात है कि उनके दौर में कुछ लोग 20 से ज्यादा पढ़ते थे, लेकिन 20 पढ़ते थे ये जिक्र नहीं है, कोई जिक्र नहीं है। तो इमाम मालिक रहमुल्लाह अगर मान भी लें कि इमाम मालिक रहमुल्लाह ने अपनी रवायत करदा जो उन्होंने हदीस रवायत की है उसके खिलाफ अगर कोई अमल अपनाया हो तो इससे ये कहाँ साबित हो जाएगा कि वो हदीस ज़ईफ़ है? भाई अगर कोई शख्स या कोई भी रावी हदीस पे अमल नहीं करता है किसी वजह से, तो बहुत सारे असबाब हो सकते हैं, बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, कोई मसलहत हो सकती है, कोई उज़्र हो सकता है, कोई मजबूरी हो सकती है, लेकिन ये इस बात की दलील तो नहीं हो सकती कि रवायत ज़ईफ़ है। ये पहली बात। दूसरी बात, ये जो मुकदमा है ना, ये जो मफरूज़ा है कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने 11 से ज्यादा यानी अपनी हदीस पे अमल नहीं किया, ये इमाम मालिक रहमहुल्लाह पर बहुत बड़ी तोहमत है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह पे सरासर इल्जाम है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह का ऐसा जो है कोई फतवा नहीं है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने, इमाम मालिक रहमहुल्लाह के शागिर्दों में से किसी ने भी यह नकल नहीं किया है, कोई सही रवायत मौजूद नहीं है कि जिसमें यह हो कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने 11 से ज्यादा tarawee पढ़ी हो, बल्कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह के जो शागिर्द हैं वो यही नकल फरमाते हैं कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने जो तादाद मुंतखब की है अपने लिए और जिसको राजे करार दिया है, जिसको सही समझा है, वो 11 rakat है। चुनांचे मैं आपके सामने हवाला पेश कर देता हूँ। अच्छा, इसकी पूरी तफसील जो है हमारी किताब जो मसनून रकात tarawee है उसमें है, उसके सफ़ा नंबर 288 किताब है अस्सलात व तहज्जुद, सफ़ा नंबर 287। इसमें मैंने नकल किया इनके अल्फाज कि इमाम अशहब बिन अब्दुल अजीज जो इमाम मालिक रहमुल्लाह के शागिर्द हैं, वो अपने वस्ताद से नकल करते हैं। क्या कहते हैं? कहते हैं कि अल्लज़ी आखुज़ु बिही लिनफ्सी फी क़ियाम ramzan हुवल्लज़ी जमअ उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु अलैहि नास इहदा अशरता। आप बताइए कितने साफ अल्फाज हैं इमाम मालिक रहमुल्लाह के शागिर्द के। कहते हैं कि मैं अपने लिए जो तादाद इख्तियार करता हूं कि मैं जो पढ़ूंगा वो क्या है, क़याम ramzan, यानी क़याम ramzan वही tarawee, असल नाम उसका क़याम ramzan है। ये तो बात के उलमा ने tarawee का टाइटल दिया हुआ है, जिसमें मुफ्ती साहब आगे कुछ बोलेंगे, अभी हम बात करेंगे उस पर। तो कहा कि क़याम ramzan यानी tarawee की जो तादाद मैं अपने लिए पसंद करता हूँ, इख्तियार करता हूँ, क्या है, हुवल्लज़ी जमअ उमर इब्नुल खत्ताब रज़ी Allah तआला, कि वही तादाद जिस पर उमर इब्नुल खत्ताब रज़ी Allah तआला ने अन्नासा लोगों को यानी सहाबा को जमा किया था, सहाबा ताबीन को जमा किया था, वो क्या है, इहदा अशरा, इहदा अशरा था, 11 rakat है। और आगे क्या कहते हैं आप देखें, आगे क्या कहते हैं, यानी अब देखिए अमल भी कर लिया और रिवायत का जिक्र भी कर दिया कि उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah तआला ने चूंकि 11 पे जमा किया था इसलिए मैं वही करूंगा। और कहते हैं वही सलात रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सिर्फ इसी पर नहीं रुक रहे हैं, कहते हैं यही Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी नमाज है, कहते हैं यही Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी नमाज है।
वला अदरी मन अहदसा हादा रुकू अल कसीरा, और मुझे नहीं मालूम कि बड़ी, इतनी बड़ी रकात किसने ईजाद करके रखी है, यानी इतने सारे रुकू, इतनी सारी रकात कौन बनाया, कहाँ से लाया, हमें नहीं पता। आप देखें मदीना के इमाम, इमाम मालिक रहमहुल्लाह, यानी ये इशारा कर रहे हैं कि उनके दौर में कुछ लोग यानी ग्यारह से ज्यादा पढ़ रहे थे, उसका रद्द कर रहे हैं कि हम इसको, हमें नहीं मालूम, यानी वो मदीना के इमाम है, इमाम होने के बावजूद भी कह रहे हैं हमें नहीं मालूम, इसका कोई सोर्स पता नहीं है कि कहां से इन लोगों ने ये सब कर लिया है। है? इससे इशारा मिलता है कि भाई किसी हदीस की बुनियाद पर नहीं, हो सकता है कुछ लोगों ने नफिल समझ के बढ़ा लिया हो, यानी उनका भी ये दावा ना रहा हो कि ये नबी की सुन्नत है, नबी का तरीका है या सहाबा का तरीका है, उन्होंने सोचा हो कि भाई ये नफिल नमाज है, चलो अपने हिसाब से कुछ पढ़ लेते हैं। लेकिन इमाम मालिक रहमुल्लाह ने इसको दुरुस्त नहीं समझा। इमाम मालिक रहमुल्लाह ने कहा कि मैं अपने लिए जो इख्तियार करता हूं वो ये वो ग्यारह रकात है, और आगे कह रहे हैं यही उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला अन्हु की इख्तियार करदा तादाद है, उन्हीं ने इसी तादाद पर उन्होंने जमा किया था। और फिर Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी ये मंसूब करते हैं कि इमाम कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी यही राय है। और देखिए ये मुफ्ती साहब सही बुखारी की शरह है ना, फतह उम्दतुल कारी अल्लामा ऐनी रहमुल्लाह की शरह है, तो उसमें आप देखेंगे कि अल्लामा ऐनी रहमहुल्लाह ने भी उम्दतुल कारी जिल्द नंबर ग्यारह सफ़ा नंबर एक सौ सत्ताईस, ये सफ़ा ये, ये देखें दो हमारी किताब में सफ़ा नंबर दो सौ नब्बे पे ये बात मौजूद है। अल्लामा ऐनी रहमुल्लाह क्या फरमाते हैं, वो वो रकाते tarawee के बारे में उलमा का इख्तिलाफ जिक्र करते हैं। उसके बाद क्या कहते हैं, उसके बाद कहते हैं कि आ, एक कौल नकल करते हैं कि एक कौल यह है कि ग्यारह रकात पढ़ी जाएंगी, और कहते हैं वह हुआ इख्तियार मालिक ले नफ्सी ही, वह हुआ इख्तियार मालिक ले नफ्सी ही, कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने इसी तादाद को इख्तियार किया। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मुफ्ती साहब कोई अहले हदीस आलिम नहीं कह रहा है, ये कौन कह रहे हैं, ये आप ही के यानी फ़िक़्ह हनफी से निस्बत मंसूब और एक बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े अल्लामा जिन्होंने सही बुखारी की शरह कर रखी है, उन्होंने सही बुखारी ही की शरह में बात कर रखी है कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने अपने लिए ग्यारह रकात का कौल जो है अख्तियार किया है।
किताब का मुअल्लिफ आठ वाली जिक्र कर रहा हो मगर खुद उस रिवायत को वो उस पर अमल ना कर रहा हो, इन बातों का किसी अहले हदीस आलिम के पास जवाब नहीं है।
जवाब अभी हमने आपके सामने रख दिया कि देखिए कितनी मतलब कितनी मुफ्ती साहब कितनी मतलब कितनी हिम्मत के कितनी जुर्रत के साथ कह रहे हैं कि अहले हदीस, किसी भी अहले हदीस के आलिम के पास जवाब नहीं। अरे भाई, आप रकाते tarawee पर लिखी हुई अहले हदीस की कोई भी किताब पढ़ें, सब में ये जवाब मौजूद है। और ना मालूम आप कैसे कह रहे हैं कि किसी भी अहले हदीस के पास इसका जवाब नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह, यानी आप किस बुनियाद पर कह रहे हैं कि किसी अहले हदीस के पास इसका जवाब नहीं है? हम कहते हैं कौन अहले हदीस आलिम है जिसने रकात tarawee पे किताब लिखी और ये वजाहत ना किया हो कि इमाम मालिक रहमुल्लाह ने इसी तादाद को अपनाया है, इमाम मालिक रहमुल्लाह ने अपनी रवायत करदा हदीस ही पर अमल किया है, ये हर अहले हदीस आलिम ने कहा है।
लेकिन ये कह रहे हैं कि किसी अहले हदीस आलिम के पास जवाब नहीं है। कैसे नहीं जवाब है? आप जवाब पढ़िए, आप जवाब को बता नहीं रहे हैं, आप उसको पढ़ नहीं रहे और आप कह रहे हैं किसी अहले हदीस के पास उसका जवाब ही नहीं है।
इमाम अहमद बिन हम्बल से ये रिवायत है कि इसमें कोई मखसूस अदद साबित नहीं है, जितनी चाहे पढ़ लो। लेकिन इमाम अहमद की जो अस, अपनी असल किताबें हैं फ़िक़्ह की, उसमें इमाम अहमद के शागिर्द जो इमाम अहमद से जिक्र करते हैं वो जिक्र करते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल के नज़दीक भी 20 रकतें मुख्तार हैं।
मुफ्ती साहब, इसका आपने इसका आपने कोई हवाला नहीं दिया है कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने जो है 20 अपने लिए मुंतखब किया है। तो इमाम अहमद रहमहुल्लाह के किसी भी शागिर्द ने हमारी मालूमात की हद तक ऐसा उनसे नकल नहीं किया है कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने ये कहा हो कि 20 rakat हम अपनाते हैं, बल्कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह का इस सिलसिले में जो कौल है पूरी दुनिया जानती है, सारे उलमा जानते हैं कि वो ये कहते थे कि इस बारे में कोई मुतअय्यन तादाद नहीं है। उनका मानना यह था कि जितना चाहो पढ़ लो। आप 20 कहाँ से ले आए उसमें भाई? इमाम अहमद रहमुल्लाह की तरफ आपने 20 कहाँ से मंसूब कर दिया? बल्कि इमाम अहमद रहमुल्लाह बगैर किसी मुतअय्यन तादाद के जितना उनको तौफीक मिलते थे उतना पढ़ते थे। और आपने तो कोई हवाला नहीं दिया, लेकिन मैं हवाला देता हूँ इमाम अहमद रहमुल्लाह के साहबजादे, उनके जो बेटे की किताब, उनके जो बेटे हैं अब्दुल्ला रहमुल्लाह, उनकी किताब मसाइलुल इमाम अहमद सफ़ा नंबर छियानवे, उस पर वो कहते हैं कि रअई तो अभी, मैंने अपने अब्बा को देखा, युसल्ली फी शहर ramzan, कि वो ramzan के महीने में पढ़ रहे थे, क्या माला उहसी तरावीहा, tarawee पढ़ रहे थे, हाँ, वला युसल्ली बैन तरावी शैउन वकान यकरउ माला उहसी तरावीह, यानी वो इतनी tarawee पढ़ रहे थे जितना मैं गिन तरावीह, यानी वो जो है चार चार rakat पढ़ के, यानी इतना ज्यादा वो पढ़ रहे थे कि मैं उसको गिन नहीं सकता था, यानी बगैर किसी मुतअय्यन तादाद के वो पढ़ते जा रहे थे। तो उनके साहबजादे तो कह रहे हैं कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने इस सिलसिले में कोई तयन नहीं की है, वो बेहिसाब यानी बगैर किसी आदाद शुमार के पढ़ते जा रहे थे, पढ़ते जा रहे थे। इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह ने भी इमाम अहमद रहमहुल्लाह के हवाले से ये बात नकल की है। तो इमाम अहमद रहमहुल्लाह का ये कौल मारूफ है, आप पता नहीं कहाँ से बीस ले आए कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने बीस की बात की, कहाँ कही है भाई, कौन सी किताब में इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने कही है? और इमाम अहमद रहमहुल्लाह की किस शागिर्द ने बात नकल की है? मैं तो उनके बेटे से नकल कर दिया कि उनके साहबजादे ने कहा है कि वो पढ़ते जा रहे थे और हम उसको गिन नहीं सकते थे कितना पढ़ते थे, यानी कोई उसका हिसाब किताब नहीं था। लेकिन आप कह रहे हैं कि नहीं वो बीस पढ़ते थे, तो कहाँ पे लिखा हुआ कि बीस पढ़ते थे? तो बहरहाल आपने कोई हवाला नहीं दिया, बगैर हवाले की बात की है।
तभी फ़िक़्ह हम्बली में tarawee की रकतें कितनी हैं? 20। और इमाम अबू हनीफा के नज़दीक भी।
मुफ्ती साहब, आपने इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की बात कही है, एक मिनट है।
तो इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह भी 20 कहते थे। हाँ, ये बात कहाँ लिखा है? इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने 20 रकत की बात कही है, ये बात आपने कहाँ से नकल की है? यानी इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के किस शागिर्द ने नकल किया कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने कहा कि 20 रकत tarawee पढ़ो, या वो 20 रकत tarawee पढ़ते थे? बगैर दलील के आपने ये बात कह दी है। मैं आपको बताऊं, देखिए इमाम अहमद, इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के ताल्लुक से, यानी रकात tarawee की बाबत, यानी रकात tarawee से मुतल्लिक हमारी मालूमात के हद तक कोई कौल सही सनद से साबित नहीं है कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने कुछ कहा हो कि कितनी रकात tarawee है, इस बारे में कुछ भी नहीं मिलता है। हाँ, उनके जो शागिर्द इमाम मोहम्मद, उन्होंने 11 रकात tarawee का जिक्र किया, उसी को अपनाया। तो हमारी जो किताब है सफ़ा नंबर 292 पे मैंने इसका जिक्र किया है। देखिए इमाम मोहम्मद जो फ़िक़्ह हनफी के इमाम हैं, उनकी जो किताब है मुवत्ता मोहम्मद, जो उनकी किताब है सफ़ा नंबर 91, उसमें उन्होंने बाब कायम किया है। क्या बाब है? बाब क़ियाम शाहर ramzan व मा फ़ीही मिनल फ़ज़ल, क़ियाम ramzan के बारे में। क़ियाम ramzan किसको बोलते हैं? अल्लामा लखनवी ने इस पर जो तालीक चढ़ाई है उसमें वो लिखते हैं वह युसम्मा अत-तरावी, क़ियाम ramzan का एक नाम tarawee भी है। तो पता चला कि यहाँ बात किसकी हो रही है? tarawee की बात हो रही है। अब इस बाब के तहत इमाम मोहम्मद बिन हसन रहमहुल्लाह ने क्या किया है? उन्होंने अम्मा आयशा रजी Allah अन्हा की हदीस नकल की है। अम्मा आयशा रजी Allah अन्हा की हदीस नकल की है। कौन सी हदीस? जिसमें 11 रकात का जिक्र है, जिसके बारे में मुफ्ती साहब कहते हैं कि नहीं वो कुछ और ही है, इंशाअल्लाह हम उस पर भी बात करेंगे। तो उसमें कहते हैं कि वो बिहादा, कहते हैं कि ना खुजो, हम इसी को लेते हैं। हाँ, तो शहर ramzan यानी ramzan में tarawee के सिलसिले में उन्होंने जो रवायत नकल की है इमाम मोहम्मद ने, वो कौन सी है? वो 11 rakat की है। ठीक है, तो जब उन्होंने 11 rakat की नकल की है तो हम ये कह सकते हैं कि उनके शागिर्द ने जब 11 rakat की नकल की है, 11 rakat पढ़ रहे हैं, तो हो सकता है कि उन्होंने इमाम अपने इमाम से ही सीखा हो, हो सकता है कि उनके इमाम ने यानी इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने ही उनको बताया हो। लेकिन मैं पहले कह चुका हूं कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह से सही सनद से सराहत के साथ ऐसा कोई बयान नहीं है, ऐसी कोई रवायत मौजूद नहीं कि उन्होंने कहा हो 20 पढ़ो। अगर मुफ्ती साहब के पास है तो बताएं, वो अपनी किताबों ही से बता दे, अपनी फ़िक़्ह की किताबों से बता दे, कहीं से बता दें कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने यह कहा हो कि 20 रकात tarawee पढ़ो। हाँ, उनके शागिर्द 11 की बात कर रहे हैं, उनके शागिर्द मुवत्ता इमाम मोहम्मद में 11 की बात है, 11 की बात है। तो जब उनके शागिर्द 11 बोल रहे हैं तो आपको ये 20 की बात कहाँ से मिल गई? तो बहरहाल इसका भी कोई हवाला नहीं दिया कि इमाम हनीफा का नाम उन्होंने ले लिया कि इमाम हनीफा ने जो है 20 की बात कही है, लेकिन इमाम हनीफा से साबित नहीं है। हकीकत यह है कि चारों अइम्मा में से किसी एक भी इमाम ने यह नहीं कहा है कि 20 रकात सुन्नत है, किसी एक भी इमाम ने नहीं कहा।
कि 20 rakat Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है या सहाबा से साबित है या सुन्नत है, इस तरह का दावा, इस तरह का बयान चारों इमामों में से किसी एक ने नहीं कहा है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह से तो कुछ साबित नहीं है, इमाम मालिक रहमतुल्लाह से, बल्कि इसके बरक्स यानी 20 वाली बात किसी ने नहीं कही। इसके बरक्स हम अगर हम देखें तो इमाम मालिक यानी चारों अइम्मा में इमाम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह से तो कुछ साबित नहीं, लेकिन उनके शागिर्द 11 की बात करें, इमाम मालिक की बात करें तो इमाम मालिक के बारे में अभी बात गुजर चुकी है कि उनके शागिर्द भी 11 की बात कर रहे हैं। अगर हम इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह की बात करें तो इमाम अहमद रहमतुल्लाह कोई तादाद मुतय्यन मानते नहीं है, और वही सूरत हाल, वही मामला इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह के है कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह भी कोई मुतय्यन तादाद इसको मसनून नहीं करार देते, वो तो कहते हैं कि जितना चाहे पढ़ सकते हैं। लेकिन ये इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह का ये मौक़िफ़ नहीं है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 20 rakat साबित है या सहाबा किराम से 20 rakat साबित है, बल्कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह का मौक़िफ़ ये है कि अगर रकात रकतें कम हो तो ज्यादा बेहतर है, रकतें कम हो तो ज्यादा बेहतर है। तो अगर रकतें कम की बात करें यानी बड़ी रकात के यानी उनके सामने अगर तकाबुल रखा जाए कि अगर कोई 40 rakat पढ़ रहा है, कोई 20 rakat पढ़ रहा है, तो इमाम शाफ़ी कहेंगे कि 40 से बेहतर 20 है। तो उनका उसूल ये कहता है कि अगर 20 के मुकाबले में कोई 11 की बात करे तो इमाम शाफ़ी का उसूल क्या बनता है कि इसके मुकाबले में 11 ये बेहतर है, क्योंकि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह का असल मौक़िफ़ ये है कि रकात कम हो क़याम लंबा हो, रकात कम हो क़याम लंबा हो। तो खुलासा ये कि चारों अइम्मा में से किसी एक इमाम ने भी ये नहीं कहा है कि 20 rakat tarawee सुन्नत है या 20 rakat पढ़ना चाहिए या 20 rakat पढ़ना ज्यादा बेहतर है, ये किसी एक इमाम ने भी नहीं कहा, ना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने, ना इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने, ना इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने, ना इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने, बल्कि इसके बरक्स इमाम मालिक रहमतुल्लाह से तो पूरी सराहत मिलती है कि 11 की बात करते थे। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह के शागिर्द जो है 11 की बात कर रहे हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के की किसी तादाद को मानते ही नहीं है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह कहते हैं कि जितनी कम हो वही बेहतर है। अगर वो 20 के मुका अगर वो 40 के मुकाबले में 20 की बात कही जाए तो कहेंगे कि 40 की की बनिस्बत जो है 20 rakat की 20 rakat ये बेहतर होगी क्योंकि ये कम है। तो वो उसूल बयान करते हैं कि रकतें कम हो क़याम लंबा तो ज्यादा बेहतर है। अब 20 के मुकाबले में आप उनसे कहेंगे 11 की बात तो 11 उनके उसूल की रोशनी में 20 की बनिस्बत 11 जो है ज्यादा बेहतर है। तो ये दावा करना कि अइम्मा जो है 20 rakat के कायल थे, ये गलत बात है। चारों अइम्मा में से किसी का भी ये मौक़िफ़ नहीं था कि 20 rakat सुन्नत है या उसको पढ़ना ज्यादा अफजल है।
बुखारी की हदीस है ना, उसका tarawee से कोई ताल्लुक नहीं है। बुखारी में आता है नबी ramzan और गैर ramzan में 8 पढ़ते थे, उसका tarawee से कोई ताल्लुक, वो तो गैर ramzan में भी थी। इतनी सेंस नहीं है यार, आप हमें कुरान और हदीस सिखा रहे हो और हमें अपना मुक़ल्लिद बना रहे हो।
हाँ, एक इतनी सेंस नहीं है। आपको मालूम है कि अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमहुल्लाह ये जो है फ़िक़्ह हनफी से ताल्लुक़ रखते हैं, और इस हदीस पर तो हम बहुत सारी बातें कह सकते हैं, बहुत कुछ कहा जा सकता है कि इस हदीस का जो है क्या इसका क्या मतलब है, इसका क्या ताल्लुक़ है। लेकिन आप देखें कि आपके जो बुज़ुर्ग हैं, उनका भी यही कहना है कि ये जो सही बुखारी की रवायत है उससे वो भी यही मानते हैं कि इससे मुराद क्या है, इससे मुराद रकात tarawee है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने तो बाकायदा लिख रखा कि ये माने बगैर कोई चारे कार ही नहीं है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जो नमाज है, tarawee की नमाज है, वो ग्यारह rakat है। ये और बीस रकत वाली रवायत को उन्होंने ज़ईफ़ करार दिया, इसको उन्होंने तस्लीम किया। आप जो कह रहे हैं कि वो अलग नमाज थी, यानी ramzan में भी पढ़ते थे, गैर ramzan में पढ़ते थे, भाई वही तो वही तो तहज्जुद की नमाज, वही तो tarawee है, यानी ramzan में उसी का नाम tarawee है, बस ये कोई अलग नमाज नहीं है। आप इसको अलग साबित कर रहे हैं तो आपके जिम्मा ये सबूत देना देना लाजिम है कि आप इस चीज को साबित करें कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने tarawee भी पढ़ी हो और तहज्जुद भी पढ़ी हो। कोई एक रवायत लेकर आए कि खुद अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने ये बात कही है कि किसी भी रवायत से साबित नहीं है कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने tarawee भी पढ़ी हो और तहज्जुद भी पढ़ा हो। तो आप कह रहे हैं वो अलग नमाज थी, वो अलग नमाज नहीं थी, ये वही नमाज है जिसको जिसकी कैफियत ramzan में कुछ बदल जाती है तो उस कैफियत की वजह से उसी का नाम जो है tarawee है। और ये tarawee भी Allah के नबी का दिया हुआ नाम नहीं है, ना सहाबा का दिया हुआ नाम नाम है, ये तो बाद के उलमा ने इसका जो है tarawee नाम दिया हुआ है। ये लफ्ज़ tarawee ये ना सहाबा, ये ना नबी का दिया हुआ ना, ना नाम है, ना सहाबा का दिया हुआ नाम है, ये बाद के लोगों ने ये दिया हुआ नाम है। असल जो रवायात में मिलता है वो क़याम ramzan, सलातुल लैल, क़यामुल लैल, इस तरह की रवायत मिलती है। सही बुखारी में क्या मन क़ामा रमज़ाना, जो ramzan में क़याम करे, क्या मुराद है उससे? मुराद वही क़याम ramzan यानी सलातुत tarawee है। तो बहरहाल ये दोनों एक ही नमाज है। आप जो सेंस की बात कर रहे हैं, आप देखें इमाम बुखारी रहमुल्लाह ने इस रवायत को नकल फरमा अपनी किताब जो है सही बुखारी में, और वहाँ पे क्या चैप्टर क्या है, सलातुत tarawee, और ये जो देवबंदी हजरात ने छापा है उसको किनारे कर दिया। सलातुत tarawee क्या किया, इनके यहाँ से जो नुस्खा छपा हुआ है वो भी कहाँ है, उसमें भी सलातुत tarawee लिखा हुआ है, लेकिन कहाँ पे लिखा हुआ है, वो साइड में, यानी पेज के जो है एक तरफ साइड में किनारे लिखा हुआ और नून लगा के लिखा हुआ है, यानी किसी नुस्खे में ये लिखा हुआ सलात tarawee. बाकी जो अरब से सही बुखारी छपी है उसको आप देखेंगे तो उसमें साफ लिखा हुआ किताब सलात tarawee. तो इमाम बुखारी रहमुल्लाह का ये चैप्टर कायम करना सलात tarawee और उसके अंदर इस रवायत को लाना, गोया कि इमाम बुखारी रहमुल्लाह का भी यही फहम है कि वो वो जो नमाज है ramzan की वो वही नमाज जो है tarawee है। बल्कि अब जब पूछा गया अम्मा आयशा रजी Allah ताला अन्हा से कि ramzan और कि ramzan में Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज कैसी होती थी, तो अम्मा आयशा रज़ी Allah अन्हा का जो ये जवाब है, चाहे ramzan हो चाहे गैर ramzan, मतलब ये है कि इसमें भी rakat वही थी। यानी अम्मा आयशा रज़ी Allah ताला अन्हा का ये फरमाना कि जो गैर ramzan में जो तादाद थी वही तादाद ramzan में भी है, इस बात की दलील है कि गैर ramzan की जो तहज्जुद है और ramzan की जो tarawee है दोनों एक ही है।
वो दोनों एक ही है। वरना अम्मा आयशा रजी Allah तआला अन्हा ये सराहत करती कि ramzan में आप tarawee अलग से पढ़ते थे, तहज्जुद अलग से पढ़ते थे, लेकिन अम्मा आयशा रजी Allah तआला अन्हा ने ऐसी कोई सराहत नहीं की, बल्कि ये कहा कि चाहे गैर जो गैर ramzan में जो आप पढ़ते थे वही ramzan में सेम वही ता, वही तादाद होती थी, उसमें कोई जो है तब्दीली नहीं होती थी, तादाद के बारे में वही मामला था। इसलिए ये मुफ्ती साहब जो कह रहे हैं सेंस की बात कर रहे हैं, तो ये इमाम बुखारी से ज्यादा इनका सेंस है। हाँ, इमाम बुखारी के बारे में आपको पता है इब्ने हजर रहमुल्लाह ने तकरीब तहज़ीब में क्या लिखा है? उन्होंने लिखा है कि इमाम दुनिया फी फ़िक़्हिल हदीस, कि फ़िक़्हुल हदीस में पूरी दुनिया के इमाम हैं। हाँ, आप किसकी बात करते हैं? आप कह रहे हैं कि मतलब आज के अहले हदीस नौजवानों की तरफ इशारा कर रहे हैं कि इनका फहम है, ये इनका फहम है, ये इनका फहम है कि अम्मा आयशा रजी Allah ताला अन्हा की उस रवायत से मुराद tarawee है, क़यामुल क़याम ramzan है, क़यामुल लैल है। ये फहम आज के अहले हदीस नौजवानों का है, ये फहम इमाम दुनिया फी फ़िक़्हिल हदीस का है, ये फहम इमाम बुखारी रहमुल्लाह का है, ये फहम तमाम सलफ के अइम्मा का है, सलम के फ़ुक़हा का फ़ुक़हा। ये तो आप लोगों ने ये, ये जो है उसमें शोशा निकाला है कि tarawee अलग है और जो है तहज्जुद अलग है। ये tarawee अलग तहज्जुद अलग, ये बात के लोगों का उठाया हुआ है। और मेरे ख्याल से हो सकता है कि हमसे पहले जिन लोगों ने ओपनिंग कमेंट दिया है, मैं उसमें शामिल नहीं हो पाया था, लेकिन हो सकता है, मुझे उम्मीद है कि शायद इस टॉपिक पे भी काफी बातें आपके सामने आई होंगी, इसलिए मैं इस पे मजीद डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये शायद ये बात कवर हो चुकी है। मैं आगे बढ़ता हूँ, आगे देखते हैं। मुफ्ती साहब।
इतने बड़े बड़े मुज्तहिदीन की तकलीद छोड़कर मैं लोगों से एक बात कहता हूँ, लोगों से कहता हूँ, एक कुरान और हदीस वो है जो अबू हनीफा, शाफ़ी, मालिक और अहमद बिन हम्बल ने समझा, और एक कुरान हदीस वो है जो पंद्रहवीं सदी के मौलवी समझ रहे हैं। किसकी फहम ज्यादा सही होगी? बोलो भाई। एक कुरान वो है जो इंजीनियर बयान कर रहा है हदीस, एक हदीस की तफसील वो है जो इमाम मालिक बयान कर रहे हैं, अबू हनीफा बयान कर रहे हैं, जिनकी अस्सी हिजरी में पैदाइश हुई है, ताबीईन में से हैं।
देखिए, छोटी सी बात वाज़ेह कर दूं, आपने कहा कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ताबीईन में से, हम बहस में नहीं जा रहा था, वो ताबीईन में से नहीं है, ऐसी कोई रवायत मौजूद नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की किसी सहाबी से मुलाकात हुई हो, किसी सहाबी से वो मिले हों, इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है। इस पर बहुत सारी बहसें लिखी जा चुकी हैं, बहुत सारी तफसीलात मौजूद हैं। आप अल्लामा रईसुल अहरार नदवी रहमुल्लाह की किताब देख सकते हैं जिनको शौक है, उसमें इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की ताबीयत पर पूरी बहस मौजूद है कि वो ताबई थे कि नहीं थे। सही बात यह है कि वो ताबई नहीं थे, ये मुफ्ती साहब का सिर्फ दावा है, इस दावे पे इनके पास कोई सबूत नहीं है कि वो ताबई थे, पहली बात। दूसरी बात, बल्कि अइम्मे अरबा में से कोई भी ताबई नहीं है, न इमाम हनीफा रहमुल्लाह, न इमाम मालिक रहमुल्लाह, न इमाम शाफ़ी रहमुल्लाह, न इमाम अहमद बिन हम्बल रहमुल्लाह, अइम्मे अरबा में से कोई भी इमाम ताबई नहीं है। अब मुफ्ती साहब ने यहाँ पे जो असल बात कही है वो ये कि आप कौन किसका फहम लेंगे, वो चौदह सौ साल के बाद किसी किसी का फहम लेंगे या जो पुराने अइम्मा ने जो बात जो जो पुराने अइम्मा का जो फहम है वो लेंगे। अरे भाई, आपको पता है कि हम लोग अपने आप को क्या कहते हैं? हम लोग अपने आप को सलफी भी कहते हैं। सलफी, सलफी का मतलब क्या होता है पता है?
सल्फी का मतलब क्या होता है? सल्फी का मतलब फहमे सलफ के पाबंद। ये जो आप कह रहे हो ना, ये तो बात क्या आप अइम्मा अरबा की बात कर रहे हो। अरे हम तो कहते हैं सहाबा, सहाबा का फहम मिलता है तो सबसे मुकदम करना है। आप 1400 साल के बाद आप कह रहे हो कि आप ये तासुर दे रहे हो आवाम को कि ये लोग किसी अहले हदीस के फहम पे चलते हैं या किसी इंजीनियर के फहम पे चलते हैं। नहीं नहीं नहीं, हाँ, अहले हदीस ये हो सकता है कोई जो है जो अहले हदीस से ताल्लुक ना रखता हो, उसका ये मसलक हो, उसका ये मनहज हो, तो किसी आज के लोगों के फहम पे चलता है। लेकिन हमारा जो मनहज है, हमारा जो मसलक है, हमारा जो मानना है, हमारा हमारी जो आइडियोलॉजी है वो ये फहम सलफ, इत्तिबाउ दलील बेफहम सलफ। हम दलील की पैरवी करते हैं सलफ के फहम के मुताबिक। हम अइम्मे अरबा की बात भी छोड़ देंगे, चारों अइम्मा का किसी मसले पे इत्तेफाक भी हो तो भी छोड़ देंगे, अगर सहाबा रजी Allah अन्हुम का मसला, सहाबे सहाबा रजी Allah का फहम उसके खिलाफ मिलता है। मैं आपको मिसाल भी दे दूं, मिसाल के ramzan चला, ramzan ही से मतलब मिसाल देता हूं। ramzan में जो मुर्जिया है, दूध पिलाने वाली औरत, जो हामिला है, यानी हमल में, हमल से कोई औरत है, तो इसके बारे में चारों फिक़्ह, चारों अइम्मा की तरफ बात क्या मंसूब है कि ये लोग बाद में क्या करेंगे, रोजों की कज़ा करेंगे, बाद में रोजों की कज़ा करेंगे। जबकि सहाबे कराम से आसार क्या मिलते हैं, सहाबे कराम का फहम क्या है, सहाबे कराम का फतवा क्या है। अच्छा, इस बात को मैंने तलाक वाली किताब में लिखा है। तलाक वाली किताब में मैंने ऐसे 10 मसाइल बयान किए हैं जिस पर अइम्मा अरबा का इत्तेफाक है या मज़ाहिब अरबा का इत्तेफाक है, लेकिन हक उसके अलावा है। ऐसी मैंने कई मिसालें दी हैं, उसी में से ये मिसाल भी है कि सहाबे कराम का फहम हमारे सामने मौजूद है। वो कहते हैं कि जो मुर्जिया हो या हामिला हो, अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी Allah तआला अन्हु, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी Allah तआला अन्हु, ऐसे बात सहाबे कराम से ये चीज मनकुल है। ये हमारी किताब में आप देख सकते हैं डिटेल। तो सहाबे कराम का ये फहम और मुत्तफ़क़ा फहम है, यानी उस फहम के, के बरखिलाफ किसी दूसरी सहाबी से कोई रवायत भी मौजूद नहीं है। इसलिए हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं देखो जब सहाबे कराम से फहम मिल गया ना, तो इस फहम के बरखिलाफ चाहे अइम्मा अरबा हो चाहे बाद के उलमा हो, हम उनकी बात के लोगों की फहम नहीं देंगे। भाई जो सहाबा नबी के बराह रास्त शागिर्द है, जिन सहाबा ने Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ा है, उनके सामने, उनके सामने बैठे हैं, उठे बैठे हैं, उनकी हदीसों को डायरेक्ट सुना है और उनसे दीन सीखा है, अगर वो दीन के बारे में कोई राय रखते हैं, कोई बात कहते हैं, कोई फहम रखते हैं, तो उसके खिलाफ क़यामत तक पैदा होने वाले बड़े से बड़ा इमाम हो, बड़े से बड़ा आलिम हो, लेकिन सहाबे कराम के फहम के खिलाफ अगर उसका फहम है तो हम सहाबे कराम के फहम को मुकद्दम करते हैं। तो ये है, इसी वजह से हम अपने आप को सल्फी भी कहते हैं। और जब हम अपने आप को अहले हदीस कहते हैं ना, तो अहले हदीस का मतलब ये है कुरान को भी हदीस कहा जाता है, हदीस को भी हदीस, और सहाबा के जो आसार है ना उनको भी हदीस कहा जाता है। तो जब हम अहलुल हदीस कहते हैं, इसलिए हम हमारा नाम अहले हदीस भी है, अहले असर भी है। तो अहले हदीस का मतलब कुरान वाले, हदीस वाले और सहाबे कराम के आसार वाले। तो अहले हदीस का ये मतलब होता है, अहले हदीस का मतलब नहीं कुरान और हदीस और समझ आज की, ना ना ना, कुरान हदीस और समझ भी सहाबे कराम की, फहम भी सहाबे कराम का। इसलिए दूसरा हमारा टाइटल क्या है, दूसरा हमारा नाम क्या है, सलफी। तो सलफी का मतलब क्या है, सहाबे कराम के फ़हम को, सहाबे कराम की की राय को, सहाबे कराम के इज्तिहाद को हम मुकद्दम करते हैं बाद के तमाम लोगों के इज्तिहाद पे। आप अवाम को ये पट्टी पढ़ा रहे हो कि ये लोग 1400 साल के बाद का फ़हम लेते हैं और अइम्मे अरबा का फ़हम छोड़ देते हैं। हम कहते हैं हम सहाबे कराम का फ़हम लेते हैं और सहाबे कराम के बाद आने वालों के फ़हम को छोड़ देते हैं अगर सहाबे कराम के फ़हम के खिलाफ हो तो। तो बहरहाल बहरहाल जो सच्ची बात है वो पेश करना है। अभी मैं आपके सामने ये कहूँ कि जो है इसी बात को पलट दूं कि ये मुफ्ती साहब की बात, यानी चौदह सौ साल के बाद मुफ्ती साहब का फ़हम ले रहे हो, हाँ किसका फ़हम ले रहे हो आप? मुफ्ती साहब का फ़हम ले रहे हो या आप सहाबे कराम का फ़हम ले रहे हो? अभी अब मुफ्ती साहब की बात कहाँ जाके एंड होती है? वो भी हदीस रसूल नहीं, वो भी कहते हैं इमाम इमाम अबू हनीफा, हालांकि वो बीस रकत tarawee उनसे साबित भी नहीं है, फिर भी जबरदस्ती मंसूब किए जा रहे हैं इमाम हनीफा रहमुल्लाह की तरफ से। लेकिन अगर मान भी लें कि इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने क्या कुछ कहा, तो इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की की फ़हम को या उनकी बात को पेश करने वाले कौन है? आप हैं। तो अगर हम ये कहें, यानी अगर आपका अकीदा है कि इमाम हनीफा रहमुल्लाह की तर्जुमानी कर रहे हैं, तो अगर मैं ये कहूं कि ये मुफ्ती साहब, ये चौदह सौ साल के बाद मुफ्ती साहब जो बता रहे हैं, तुम इनकी बात मान लो तो इनकी तकलीद कर रहे हो, तो बताइए आप क्या कहेंगे कि आप आपकी तकलीद हो रही है या इमाम हनीफा रहमुल्लाह की तकलीद हो रही है? आप अगर कहें कि आप सिर्फ बताने वाले हैं, तकलीद आप इमाम हनीफा रहमुल्लाह की करा रहे हैं, तो भाई हम भी सिर्फ बताने वाले हैं, हम इत्तिबा Allah के नबी के करवा रहे हैं और फ़हम सहाबे कराम का पेश कर रहे हैं। हम अहले हदीस ये नहीं कह रहे हमारे घर का फ़हम है, नहीं नहीं नहीं, हमारा ये मसलक नहीं, हमने तो भाई अपने नाम में बाकायदा अपना नाम अपने आप को मौसूम कर रखा है सल्फी से, यानी हमारा नाम, हमारा टाइटल, हमारा जो लक़ब है वही चीख चीख कर बता रहा है कि हम फ़हम किसका लेते हैं, हम फ़हम सलफ का लेते हैं, हम फ़हम आज के लोगों का नहीं लेते हैं। तो आज के जो नौजवान या अहले हदीस या कोई भी हो, अगर वो अपना फ़हम पेश करता है और सलफ के फ़हम से टकराता है तो उस फ़हम की हमारी नज़र में कोई हैसियत नहीं है, उसकी हमारी नज़र में कोई कोई मकाम मकाम मर्तबा नहीं है। इसलिए ये गलत लोगों के जहनों में ये गलत बात मत डालें कि आज के लोगों के फ़हम पे हम चले। नहीं, अरे हम तो आपसे भी एडवांस है, आपसे भी ऊपर हैं। आप तो जाके अइम्मे अरबा में से किसी इमाम पर रुक जाते हैं, हम उस, उससे भी ऊपर उठते हैं। हम सहाबे कराम पर जाते हैं कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, के जो के अल्फाज के जो मानी, हदीसों का जो मफहूम सहाबे कराम ने समझा, उससे बेहतर किसी के सामने हो सकती। तो इस रकात tarawee के बारे में चूंकि सहाबे कराम का फ़हम, सहाबे कराम का अमल आईने की तरह बिल्कुल साफ है कि वो ग्यारह rakat tarawee पढ़ते थे, ग्यारह rakat tarawee से जायद पढ़ना किसी भी सहाबी से साबित नहीं है, इसलिए हम कहते हैं उसी को मुकद्दम करेंगे बाद के सारे लोगों पर।
तुम इमाम शाफी को छोड़ रहे हो, तुम इमाम अबू हनीफा को छोड़ रहे हो, तुम इमाम मालिक को छोड़ रहे हो, तुम अहमद बिन हम्बल जैसे मुहद्दिस और फ़कीह जो इमाम बुखारी के उस्तादों में है उनको छोड़कर फॉलो किसको कर रहे हो? इंजीनियर को। और तुम कह रहे हो हम सिर्फ कुरान और हदीस को।
ना ना ना, नहीं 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 मुफ्ती साहब नहीं, इन चारों में से किसी का भी बीस रकत tarawee की तालीम नहीं है। हाँ? आप आपका मसला है कि आपने इन चारों को छोड़ दिया है, आपने इन चारों को छोड़ दिया और सहाबे कराम को भी छोड़ दिया है।
और आप, हमारा मामला क्या है कि हम सहाबे कराम रजी Allah तआला अन्हुम के मौक़िफ़ पर हैं, हम सहाबे कराम रजी Allah तआला अन्हुम के अमल पर हैं, और वो अमल जो Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है। तो हम सुन्नत रसूल पर भी अमल कर रहे हैं और सुन्नत सहाबा पर भी अमल कर रहे हैं, फ़हम सहाबा पर भी अमल कर रहे हैं। आपने आज यानी मुफ्ती आज अपने अवाम से आप करें, आपकी अवाम ने आप जैसे लोगों की बात सुन के किसको छोड़ दिया है? सहाबा को छोड़ दिया है, Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीस को छोड़ दिया है। और अगर आप फ़हम की बात करें तो आपने सहाबा कराम के फ़हम को छोड़ दिया है। हत्ता कि अइम्मे अरबा जिनका आप नाम ले रहे हैं, आप इल्जाम लगा रहे हैं कि इन लोगों ने अइम्मे अरबा को छोड़ दिया। भाई अइम्मे अरबा का वो मानना ही नहीं है। अगर वो मानना होता भी, अगर अइम्मे अरबा की वो राय होती भी तो भी सहाबा के खिलाफ थी तो हम छोड़ देते। आप समझ रहे हैं? तो हम अपनी राय के मुकाबले में अइम्मे अरबा की राय नहीं छोड़ते हैं, हम सहाबा कराम रज़ी Allah अन्हुम के मुकाबले में अइम्मे अरबा की राय छोड़ते हैं। अगर सहाबा के खिलाफ अइम्मे अरबा की राय है तो हम सहाबा की राय को लेंगे, अइम्मे अरबा की राय, राय नहीं लेंगे। तो आज हम ये नहीं कहते हमारी बात मान लो, ये तो आप कह रहे हो ना, ये तो आप अपने घर से कह रहे हो 20 rakat 20 rakat 20 rakat, आप शोर मचाए जा रहे हो। 20 rakat ना, ना, ना Allah के नबी से साबित, ना सहाबे कराम से साबित, ना अइम्मे अरबा से साबित, किसी से साबित नहीं है। आज के जो मुक़ल्लिदीन है आज के, ये उन लोगों की अपनी घर की बात है, वो अपने घर से शोर मचाए जा रहे हैं, शोर मचाए रहे हैं, 20 rakat 20 rakat सुन्नत के नाम से। ये उनके, ये लोग अपनी तकलीद करवा रहे हैं, ये लोग, ये मुक़ल्लिदीन आज अइम्मे अरबा की भी तकलीद न करवा रहे हैं, ये अपनी तकलीद करवा रहे हैं, खुद की तकलीद करवा रहे हैं। इस बात को ना ये नबी से साबित कर सकते, ना सहाबा से साबित कर सकते, ना अइम्मा से साबित करते। अगर वो किसी के बारे में दिखाएंगे भी ना कि उन्होंने ग्यारह rakat से ज्यादा पढ़ा है, तो उन्होंने नफिल समझ के पढ़ा, उसको सुन्नत नहीं बोला है उन्होंने, सुन्नत नहीं, उनका अपना इज्तिहाद था कि चलो हम ज्यादा पढ़ लेते हैं। लेकिन हम कहते हैं इस इज्तिहाद से भी बेहतर सहाबा का इज्तिहाद है, इस इज्तिहाद से भी बेहतर सहाबे कराम का अमल है। अगर ये ग्यारह से ज्यादा पढ़ना ये बाइस खैर होता तो सहाबा का दौर इससे महरूम नहीं रहता, सहाबे कराम इसको नहीं छोड़ते जिनकी तरबियत Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। तो ये बात अपनी जहन से निकाल दे कि कोई आज का इज्तिहाद है, कि आज का कोई अहले हदीस इज्तिहाद कर रहा है, आज का कोई अहले हदीस फतवा दे रहा है। नहीं, अहले हदीस की दावत ये कि सहाबा ने जो किया है, सहाबे कराम का जो फहम है, सहाबे कराम का जो अमल है, उसकी तरफ पलटना है, उसी को अपनाना चाहिए।
मानते हैं, हम किसी और चीज को नहीं मानते। तुम कुरान और हदीस को नहीं मानते मेरे भाई, तुम मुकल्लिद हो, अंधे मुकल्लिद हो। तुम कुरान और हदीस की उस तशरीह को मानते हो जो इंजीनियर कर रहा है, उस तशरीह को नहीं मानते जो अहमद बिन हम्बल कर रहे हैं, जो अबू हनीफा कर रहे हैं, जो इमाम मालिक कर रहे हैं, जो इमाम शाफी कर रहे हैं। ये बड़े बड़े ताबीईन, तबा ताबीईन, मुज्तहिदीन जिनको पूरी उम्मत ने फॉलो किया है।
नहीं नहीं, ये, ये मुफ्ती, मुफ्ती तारिक मसूद साहब के फॉलोअर हैं, ये अंधी तकलीद कर रहे हैं मुफ्ती साहब की। ये हदीस की वो तशरीह ले रहे हैं जो मुफ्ती साहब कर रहे हैं, वो तशरीह नहीं ले रहे हैं जो सहाबे कराम कर रहे हैं या अइम्मे अरबा कर रहे हैं। अइम्मे अरबा ने, ने भी वो तशरीह नहीं की जो मुफ्ती साहब कर रहे हैं, अइम्मे अरबा से भी साबित नहीं कर सकते, और तो और है। तो भाई ये, ये कह रहे हैं कि आज कोई तशरीह कर रहा है, आज कोई तशरीह नहीं कर रहा है। ये सहाबे कराम रजी Allah तआला अन्हु की तशरीह है, ये उनका फ़हम है, ये उनका अमल है। तो इस तरह से आप बात घुमाइए नहीं, लोगों को कंफ्यूज ना करें, लोगों से ये ना कहें कि भाई ये लोग ये आज के इन लोगों को मानने, नहीं, ये लोग अपनी बात नहीं कर रहे हैं, इनका अपना इज्तिहाद नहीं है, ये सहाबे कराम का इज्तिहाद करें, सहाबे कराम का अमल है, सहाबे कराम का उसवा है, सहाबे कराम की सुन्नत है। तो सहाबे कराम की सुन्नत अगर हमारे पास आ गई, Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी उसके खिलाफ नहीं है, तो हदीस रसूल और सुन्नत सहाबा जिस पर मुत्तफिक है, सब एक ही बात है, तो उसके मुकाबले किसी की भी बात आएगी तो हम उसे दीवार पर मार देंगे। हालांकि किसी की बात भी साबित ही नहीं है, जो कुछ है उनका अपना इख्तियार है, लेकिन अइम्मे अरबा या किसी भी मुस्तनद इमाम से साबित नहीं है कि बीस रकत tarawee सुन्नत है, वही हमको कहना है। ये आज के मुक़ल्लिदीन, चाहे वो हनाबिला हो चाहे वो हनफिया हो, ये आज के मुक़ल्लिदीन शोर मचा रहे हैं बीस बीस, ये सारा शोर शराबा आज के लोगों का है, वरना पुराने लोगों ने आठ से ज्यादा पढ़ा होगा, लेकिन ये शोर नहीं किया है, ये दावा नहीं किया है, उन्होंने ये दावा नहीं किया कि यही सुन्नत रसूल है, उन्होंने अपने हिसाब से समझा, उन्होंने खुद कहा ये भाई हमारी समझ है, तो भाई हम आपकी समझ है आप अपने पास रखो, लेकिन हमें सहाबे कराम की समझ ज्यादा प्यारी है, हम सहाबे कराम की समझ से आगे नहीं बढ़ना चाहते, आपको बढ़ना आप बढ़ो। तो हमारा जो हम बीस रकत tarawee और आठ रकत tarawee के मसले में मसला हमारे इज्तिहाद का नहीं है, बल्कि सहाबे कराम के अमल का है, उनकी सुन्नत का है, तो हम उनकी सुन्नत पे चलते हैं।
इमाम मालिक की हदीस है, उस 8 rakat पे इमाम मालिक ने फतवा नहीं दिया। क्यों? इसलिए कि वो हदीस मुज़तरब है, उसमें रावी एक बयान पे टिकता नहीं है, कहीं 20 बयान करता है कहीं 8। जब रावी के बयान में तजाद हो तो हदीस मुज़तरब होने की वजह से रद्द हो जाती है। और मैं आखिरी बात करके बयान को खत्म करता हूं।
किसने कहा कि मुस्तरब हदीस है वो? किसने कहा? हम्म? इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कहा। इमाम मालिक के हवाले से मैं अभी आपको बता चुका हूं कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने उस हदीस की रवायत किया है। उस हदीस की सनद आप देखें, इतनी साफ सुथरी, इतनी मजबूत उसकी सनद है कि इमाम जो है उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला से रवायत करने वाले कौन है? साइब रजी Allah तआला, जो सहाबी हैं, और उनसे रवायत करने वाले कौन है? मोहम्मद बिन यूसुफ रहमहुल्लाह, जो बिल इत्तेफाक से करावी है, किसी भी अइम्मे जरह तादिल में से किसी भी इमाम ने कोई जरह नहीं की है, और उनसे रवायत करने वाले इमाम मालिक रहमतुल्लाह। किसको इस तरह हुआ भाई? ये सनद आपके सामने है। कौन कहां से नकल हो रही बात? उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला से। उनसे किसने नकल किया? उनसे नकल किया है साइब रजी Allah तआला ने, साइब बिन यजीद रजी Allah तआला, और उनसे नकल किया है मोहम्मद बिन यूसुफ रहमहुल्लाह ने, जो बुखारी मुस्लिम के मुत्तफक अलैह सिका इमाम है। हिम्मत है तो जरा जो है जरा करके बताएं उन पर। और उनसे नकल किया है इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने। किधर है इस तरह? कौन मुस्तरिब है? किसको इस तरह लाहिक हुआ है? हिम्मत तो बताए ना। यानी ये चैन है, कौन है? उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला, उनसे नकल करने वाले साहिब, ये दोनों साहबी हो गए। उनसे नकल करने वाले मोहम्मद बिन यूसुफ, और उनसे नकल कर रहे इमाम मालिक।
इसमें किसको इज़्तिराब हुआ है? हिम्मत। अभी थोड़ी देर पहले डायलॉग बोल रहे थे, ये लोग अपनी बात लाते हैं और आपकी ये जुर्रत कि आप कह रहे हो मुस्तरिब, यानी किस पे इल्जाम लगा रहे हो, निशाना किसकी तरफ है? निशाना इमाम मालिक की तरफ जा रहा ना कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने गलती की, यानी तादाद 20 थी 11 बता दिया। ये जुरात और ये बेहुदगी ये लोग मुक़ल्लिदीन करते हैं। इमाम मालिक रहमहुल्लाह पर बिला वजह उनको, उन पे कीचड़ उछालते हैं, बिला वजह उनको गलत ठहराते हैं। हालांकि इमाम मालिक रहमहुल्लाह 11 की तादाद नकल करने में अकेले नहीं है। ये आप जरा शजरा देख सकते हैं सनद का कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह के साथ साथ जो है 6 रुवात हैं जिन्होंने 11 की तादाद नकल की। वो एक बंदा सिर्फ है जिससे मनकूल सिर्फ है 21 rakat, वो साबित भी नहीं है। बाकी 7 रुवात इमाम मालिक के समय के स-, इमाम मालिक समेत 7, यानी इमाम मालिक के साथ 6 रुवात हैं जो बिल्कुल मुत्तफिक हैं कि 11 rakat है। उसमें से एक रावी ने ईशा की सुन्नतें भी शामिल कर ली हैं, बाकी सब मुत्तफिक हैं 11। उसके बावजूद यानी इमाम मालिक तन्हा भी नहीं है, इमाम मालिक के साथ सिका रुवात की एक तादाद है और सब मिलके कह रहे हैं 11 11। और ये लोग इतनी बड़ी जुर्रत कर रहे हैं, इतनी हिम्मत कर रहे हैं, कहते हैं इमाम मालिक जो है इज़्तिराब के शिकार हो गए। ये मुस्तरब का लफ्ज तो आपने बोल दिया, लेकिन ये इज़्तिराब कौन है, कौन है जो टिकता नहीं एक बात पर, बताएं तो कौन, हिम्मत हो तो बताएं। ये चैन आपके सामने है। उमर रजी Allah तआला अन्हु क्या ये इज़्तिराब के शिकार, ये नहीं टिके उस बात पे? उनके, और ये साहिब रजी Allah तआला अन्हु सहाबी हैं, क्या वो अपनी बात पे नहीं टिके? या उनसे रवायत करने वाले मोहम्मद बिन यूसुफ, क्या इन्होंने दो तरह की बात की है? उनसे रवायत करने वाले इमाम मालिक, क्या उन्होंने दो तरह की बात की? किसने दो तरह की बात की है? सनद आपके सामने। अरे भाई, हम तो कहते हैं कि Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के बरखिलाफ अगर किसी ने कुछ बयान कर दिया तो हम कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को मुकद्दम करें, सहाबे कराम की राय को मुकद्दम करें। यहाँ बिला वजह आप इमाम मालिक रहमतुल्लाह पे इल्जाम लगा रहे हैं बगैर दलील के, बगैर सबूत के, बेसर पे की बात कि उनसे जो है इज़्तिराब हो गया। वो एक र-, कहते हैं रावी टिकता नहीं एक बयान पे। कौन रावी नहीं टिकता, नाम तो बताओ। हाँ, सारा, सारा नाम आपके सामने, इसमें से कौन नहीं टिकता है? उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला क्या ये नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह क्या ये नहीं टिके एक बात पे? या उनसे नकल करने वाले साहिब रजी Allah तआला क्या ये नहीं टिके एक बात, एक बात पर? या उनसे नकल करने वाले मोहम्मद बिन यूसुफ क्या ये नहीं टिके? या उनसे नकल करने वाले इमाम मालिक ये नहीं टिके? कौन है जो नहीं टिका? तो ये सब बेसर पैर की बातें हैं, मुस्तरब है, मुस्तरब है। ये सही रवायत है, बल्कि बुखारी मुस्लिम की शर्त पर सही है। जिस चैन से ये रवायत मुवत्ता में मौजूद है, ठीक उसी चैन से बुखारी मुस्लिम में कई हदीसें मौजूद है। ये आप जो हमारी किताब है मसनून रकात tarawee, उसमें आप जो है इसकी तफसील मजीद देख सकते हैं।
लफ्ज़ है ये 8 रकातों पे फिट ही नहीं बैठता है। इसका भी मैं जवाब सवाल कर रहा हूं लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहा। देखो, अपनी मर्जी के सवाल बना के जवाब दे दिया करो तो लोग वाह वाह करेंगे। आप मेरे साथ ये हो रहा है, मैं जो बयानात में एतराज करता हूं ना उसका जवाब नहीं मुझे मिलता, खुद से एतराज बना के क्या कर दिया जाता है जवाब। जैसे मैंने बताया था कि हरम में 4 मुसल्ले थे, हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली, चार मुसल्ले थे ना एक कई सौ साल तक, जो कि नहीं होने चाहिए, एक ही होना चाहिए था मुसल्ला। तो लोगों ने एतराज़ किया चार मुसल्ले थे हरम में, ये देखो कितना गलत, ये हनफी मालिकी ऐसे होते हैं। तो मेरा सवाल ये था कि पांचवा क्यों नहीं था उस वक्त? इसका मतलब पांचवा फिरका वजूद में आया ही नहीं था, वो अब पैदा हुआ है।
मुफ्ती साहब ने बड़ी प्यारी बात की कि हरम में चार मुसल्ले थे, पांचवा क्यों नहीं था? ठीक है। अच्छा, इन चारों से पहले क्या था? यानी ये जो चारों अइम्मा की तरफ मंसूब जो मुसल्ले बने थे, इनसे पहले क्या था? हरम में कितने मुसल्ले थे? इससे पहले कौन था? हुँ? तो आप ये कह रहे हैं कि यानी बाद में कोई चीज बनी जो खत्म, खुद कह भी रहे कि खत्म होना चाहिए, बाद में कोई चीज बनी वो इसको दलील बना रहे हैं, उससे पहले क्या था और अभी भी क्या है? तो उससे पहले एक ही मुसल्ला था, एक ही इमाम था। अब आप कह रहे हैं कि पांचवा क्यों ना? अरे यार, जिस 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 जमात को, जमात अहले हदीस को चार बर्दाश्त नहीं है, वो और पांच कैसे करेंगे? हाँ? ये तो वही बात हुई ना कि कहीं खड्डा खोदा हुआ है तो कहा जाए कि इसको पाटो, तो कहने की भाई वो पांचवा खड्डा आपका कहाँ है? अरे भाई हम तो खड्डा पाटने की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि और खोद के पांचवा खड्डा भी बना दे, यानी चार खड्डे खोदे हुए हैं, पांचवा भी खोद के कर दे उसमें। हाँ भाई चार जगह गंदगी लगी हुई है, उसको साफ करने का तरीका है क्या? और गंदगी बिठा दो वहां पे, यानी एक और मसला बना दे वहां पे। भाई अहले हदीस तो कहते हैं कि अगर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह को फॉलो करने वाला अगर मुशरिक मुशरिक नहीं है, हम्बली कोई इमाम है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, वो इसको इमाम बना दो, लेकिन ये और मसले नहीं होने चाहिए। किसी भी मसलक का, किसी भी फिरके का कोई आलिम अगर मसले पे खड़ा हो जाता वो काफी था। तो अहले हदीस को कोई अलग से मसला बनाने की जरूरत नहीं है। अहले हदीस का तो यही कहना था कि नबी के जमाने में एक ही मसला था। अरे भाई अहले हदीस का कहना यह है कि ये मतलब हनफी, शाफी, मालिकी तो जाने दें, अरे अगर कोई जालिम, कोई फासिक फाजिर भी खड़ा हो जाता, हाँ कोई फासिक शख्स, कोई गलत आदमी भी खड़ा होता, अगर वो काफिर नहीं होता, अगर वो मुशरिक नहीं होता, तो कितना भी बिगड़ा हुआ शख्स हो, अगर वो मसले पे खड़ा हो जाता तो भी अहले हदीस कहते दूसरा इमाम मत खड़ा करो, अगर इसके पास पावर है, ये कब्जा करके बैठा हुआ रहन दो, लेकिन दूसरा मत खड़ा करो। तो, तो अहले हदीस क्यों जाके जो है चार मसले करेगा? तो अहले हदीस की दावत ये है कि एक ही मुसल्ला Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में था, सहाबा के कराम के सहाबा रज़ी Allah अन्हु के दौर में था, वही एक मुसल्ला होना चाहिए। तो जब अहले हदीस चार को बर्दाश्त नहीं कर रहा तो भैया पांचवा कैसे खड़ा करेगा वो? तो ये कह रहे हैं नहीं पांचवा बताओ अहले हदीस का, पांचवा क्यों बताएगा? क्या अहले हदीस ने, आप मुसल्ले की बात करते हैं, हम कहते हैं अहले हदीस ने कोई फ़िक़्ह भी मुरत्तब नहीं की अपनी, क्योंकि अहले हदीस क्या कहते हैं कि सहाबा यानी कुरान और हदीस और सहाबे कराम के जो आसार हैं, सहाबे कराम के आसार यही हमारी फ़िक़्ह है, यही फ़िक़्ह अहले हदीस है। सहाबे कराम के आसार, सहाबे कराम के फतावा, सहाबे कराम का फ़हम, यही। इसलिए आप जैसे अहनाफ की है हिदाया, मालिकिया की मुदव्वना, हनाबला की मुगनी, ऐसे जो है मजमू शवाफी की, सबकी अपनी अपनी किताबें फ़िक़्ह की, लेकिन अहले हदीस ने ऐसी कोई फ़िक़ही किताब मुरत्तब नहीं की है। मुफ्ती साहब तो ये भी दावत देते हैं ना कि अहले हदीस को अपना कोई फतावा मुरत्तब कर देना चाहिए। भाई अहले हदीस कहते हैं कि ये चारों की चारों ही के ये चारों जो मुरत्तब हुए हैं, अहले हदीस का कहना है कि इस तरह से अलग अलग फ़िक़्ह भी नहीं मुरत्तब होनी चाहिए। हाँ, सहाबे कराम के आसार आप उनको जमा करो, सहाबे कराम के आसार की रोशनी में अगर सहाबे कराम का इज्तिहाद मौजूद है, फतवा मौजूद है, उसी फतवे को आप आगे बढ़ाओ। अगर कोई नया मसला आता है, सहाबे कराम से नहीं मिलता है, उसमें जो है आज इज्तिहाद करेंगे, क्योंकि फ़िक़्ह हनफी में भी जो इज्तिहाद हो चुके हैं, ऐसा थोड़ी है कि क़यामत तक चलेंगे, उसमें भी आज इज्तिहाद करने की जरूरत है। तो सहाबे कराम के अगर फतावा है, अगर कोई किसी मसले में इज्तिहाद की जरूरत है तो यह इज्तिहाद का दरवाजा खुला रहेगा, इज्तिहाद का दरवाजा बंद नहीं कर सकते। आप कह रहे हैं कि हम्बली ने इसको खत्म किया, हम्बली ने खत्म किया तो आपको पूरी तारीख मालूम है, आप तारीख पढ़ें। जब इसको खत्म किया गया तो गरचे हम्बली ने खत्म किया, लेकिन पहली बार किसी हम्बली को मसले पे नहीं खड़ा किया, क्योंकि इस तरह खत्म हो ही नहीं सकता था। आप कह रहे हैं कि हम्बली ने खत्म किया, अहले हदीस अगर ना होते तो ये चारों मसला खत्म ही नहीं हो सकता था, क्योंकि जब ये मसले खत्म किए गए तो पहले पहले वक्त अगर किसी को इमाम बनाया गया तो अहलुल हदीस को खड़ा किया गया। उन लोगों ने कहा, सऊदी हुकूमत ने कहा कि अगर हमने यहाँ पे हम्बली को खड़ा कर दिया तो ये तीनों नहीं मानेंगे, हनफी को खड़ा कर दिया तो बाकी तीन नहीं मानेंगे, शाफी को खड़ा कर दिया बाकी तीन नहीं मानेंगे। इसलिए ना हनफी, ना मालिकी, ना शाफी, ना हम्बली, अहलुल हदीस इमाम को लाके खड़ा किया। अहलुल हदीस ने जो है वहां पे इमामत कराई। बाद में ठीक है हम्बली आ गई, कोई दूसरा आ गया, अलग बात है, लेकिन जब चारों मुसल्ले खत्म हुए थे तो उनको कोई इमाम नहीं मिल रहा था। वहां अहले हदीस को खड़ा किया गया, एक ऐसे इमाम को खड़ा किया गया जो किसी भी फ़िक़्ह से जो है निस्बत नहीं रखता था। तो आप कह रहे हैं कि अहले हदीस ने क्यों नहीं बनाया, आप कह रहे हैं कि हम्बली ने खत्म किया, अहले हदीस ना होते तो हम हम्बली कैसे खत्म करता? हम अहले हदीस की बरकत है, अहले हदीस की वजह से तो ये खत्म करना आसान हुआ, वरना ये कैसे खत्म, ये बाकी खत्म करने देते। हम्बली बोलते हमारा इमाम रहेगा, ये तीनों काट डालते, खत्म करने देते। तो भाई ये तो अहले हदीस की वजह से मसला हल हो गया, चारों शांत हो गए, चलो भाई हम ऐसे कोई नहीं रहेगा, चलो अहले हदीस है, उसके पीछे नमाज पढ़ते हैं। तो ये मसला, खुलासा ये है कि ये जो चार मसले थे, चार मसले के जब कायल ही नहीं अहले हदीस, तो पांचवा कैसे खड़े करेंगे? जिनको चार नहीं बर्दाश्त है और पांचवा कैसे खड़े करेंगे? उनकी तो दावत यही है कि जैसे पहले एक मसला था वैसे होना चाहिए, और बाद में जब मौका मिला ये मसले खत्म किया जा रहे थे तो उन्होंने आगे बढ़ के इमामत करवाई और ये खत्म किया गया। तो आप कह रहे हैं कि अहले हदीस, अहले हदीस जो है पांचवा क्यों नहीं किया? भाई अहले हदीस तो आके मसले पे खड़ा हुआ, जब चारों को भगाया गया ना तो अहले हदीस आके खड़ा हुआ। अहले हदीस चारों के साथ पांचवा बना के नहीं खड़ा हुआ, चारों की जब वहां पे कहानी खत्म हुई तब आके अहले हदीस खड़ा हुआ। क्योंकि अहले हदीस क्या मानते थे कि भाई एक ही मसला होना चाहिए। और आज आज अगर कोई दूसरा आके खड़ा होता तब भी अहले हदीस को कोई इतराज नहीं है, अगर मुशरिक नहीं है, काफिर नहीं है, अहले हदीस को कोई इतराज नहीं है कि चलो एक ही मसला होना चाहिए।
लेकिन उस गलत को भी सही इन चारों में से एक नहीं किया है।
समझ रहे हैं कि नहीं भाई एक इमाम होना चाहिए, चार अलग अलग जमातें नहीं होनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब 700 साल तक उम्मत ये समझती रही कि अहले सुन्नत वल जमात के चार नुमाइंदे हैं, चार मकतब फिक्र, पांचवा कोई था ही नहीं, लिहाजा उसका कोई मुसल्ला था ही नहीं। तो सवाल ये था, लेकिन जब सवाल ये पूछा जाए तो ऐसे जवाब मिलता है कि वो सवाल ही पी जाते हैं। सवाल ये, जवाब ये दिया कि गलत हो रहा था, ये बिदत है और ये बिदत है, ये नाजायज है, तो हम कब कह रहे हैं कि सही था भाई वो? लेकिन ये पूरी दुनिया में नहीं हो रहा था, ये सिर्फ हरम में हो रहा था। और इसको खत्म भी हम्बलियों ने किया है कि नहीं जी इमाम एक होना चाहिए, सारे चाहे हनफी हो शाफी हो उस इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही?
कह रहे हैं कि हम्बलियों ने खत्म किया, ठीक है, उनकी कोशिश थी, लेकिन इमाम को ना आके खड़ा हुआ। जब पहली बार चारों को हटाया गया तो किसको आके खड़ा किया गया? अहले हदीस इमाम को खड़ा किया गया। तो हम्बलियों ने कोशिश की, लेकिन अहले हदीस ही की वजह से ये मामला जो है खत्म हुई, ये बिदअत खत्म हुई। तो अहले हदीस आके मसले पे खड़ा हुआ, तब ये जाके चारों मसले खत्म हुए।
साल तक उम्मत की नुमाइंदगी इन चार मकातिब फिक्र ने की है हरम में, पांचवें ने कोई एप्लीकेशन भी नहीं दी, इसका मतलब पांचवा था ही नहीं। करते हो कि
गलत चीज के लिए क्यों एप्लीकेशन देगा कोई? यानी गलत चीज, आप अगर कहीं पे चार गड्ढा खुदा हुआ है तो क्या कोई माकूल आदमी एप्लीकेशन देगा पांचवा भी खोदो? अगर वो चीज गलत थी, आप खुद कह रहे गलत है, जब वो चीज गलत है तो गलत काम करने के लिए उसमें और हिस्सा डालेंगे, चलो एक और काम गलत करते हैं। ये कौन है? अल, अल खता ला युआलजु बिल खता, गलती का इलाज गलती से होता है। आप खुद कह रहे हैं कि चलो माना गलत है, आप कह रहे हैं माना गलत है, फिर आपने अपना क्यों नहीं खड़ा किया? अजीब बात है। मतलब आप, आपका, आप दूसरों को कहते हैं सेंस, कॉमन सेंस क्या है, आप देखें आपका कॉमन सेंस क्या है। जब चारों गलत है, आप खुद कह रहे कह रहे माना गलत है, लेकिन गलत था तो आपने अपना क्यों खड़ा किया? अरे भाई, अहले हदीस जब उस चीज को गलत मानता है, अहले हदीस को चार मसला बर्दाश्त नहीं है, तीन बर्दाश्त नहीं है, दो बर्दाश्त नहीं है, तो पांच कैसे कर देगा वो? पांचों मसला कैसे खड़ा कर देगा वो? अहले हदीस तो कहता है कि भाई इज्तिमाइयत के साथ रहना चाहिए, कोई फासिक फाजिर इमाम भी अगर खड़ा हो गया मसले पे तो इज्तिमाइयत को बरकरार रखने के लिए उसके पीछे भी नमाज पढ़ लो ताकि इज्तिमाइयत ना टूटने पाए। और आप कह रहे हैं कि अहले हदीस ने पांचवा क्यों नहीं खड़ा किया? क्यों क्यों पांचवा इमाम खड़ा करेगा वो? बहरहाल अहले हदीस की बरकत से वो खत्म हुआ। जब ये हनाबला ने खत्म किया इसको, तो सबसे पहले अहले हदीस आके वहां पे खड़ा हुआ, तो अहले हदीस ही के बरकत से वो चारों मसले खत्म हुए। और जो अहद रसालत में हो रहा था, अहद सहाबा में हो रहा था, वही अल्हम्दुलिल्लाह अब होने लगा। एक मसला हो तो अहले हदीस की दावत ही वही थी, अहले हदीस की वही दावत थी ना कि सिर्फ एक मसला हो, तो अहले हदीस की वही दावत थी। तो जब उसका मौका मिला तो अहले हदीस ने पूरा सपोर्ट किया कि ठीक है, अहले हदीस ने कभी मुखालफत किया। ये चारों की मांग ये थी कि अलग अलग मसला हो, लेकिन किसी भी दौर अहले हदीस हर दौर में मौजूद रहे, लेकिन क्या अहले हदीस ने किसी दौर में कहा कि हमारा मसला होना चाहिए? आप इसको और उल्टा जो है निगेटिव चीज बना रहे हैं कि उन्होंने मुतालबा क्यों नहीं किया, एप्लीकेशन क्यों नहीं दिया। भाई अहले हदीस जब उसके खिलाफ होंगे तो क्यों एप्लीकेशन देंगे? अहले हदीस का कहना है कि एक ही इमाम होना चाहिए, एक ही मसला होना चाहिए, तो पांचवें मसले के लिए क्यों एप्लीकेशन देंगे वो? तो Allah के नबी के दौर में, सहाबा इकराम के दौर में जो हो रहा था वैसे होना चाहिए। तो जब इन चारों को खत्म किया गया, अहले हदीस आके खड़ा हुआ ना मसले पे, हाँ?
अहले हदीस आके खड़ा किया, उसको सपोर्ट किया। अहले हदीस ने ये नहीं कहा कि चारों को खत्म नहीं होना चाहिए, अहले हदीस ने साथ दिया, खत्म करने वालों को साथ दिया। तो जो अहले हदीस ये अकीदा रखता हो, ये मनहज रखता हो कि चारों खत्म होना चाहिए, उससे आप कैसे उम्मीद रखते हैं कि वो एप्लीकेशन देगा कि पांचवा मसला बना दो?
इमाम अहमद बिन हम्बल अहले हदीस थे, फलां में अहले हदीस थे, तो इमाम अहमद बिन हम्बल अगर इस तरह के अहले हदीस थे तो फिर इमाम अहमद बिन हम्बल के फॉलोअर्स को अहले हदीस क्यों नहीं कहा जाता है, हम्बली क्यों कहा जाता है? नहीं आ रही बात मेरा ख्याल। ये ऐसा ही है जैसे जमातुल मुस्लिमीन वाले कहते हैं कि हम नबी के दौर से हैं, और फिर बुखारी में दिखाते हैं जमातुल मुस्लिमीन के अल्फाज। ओ भाई, ये, ये वाली जमातुल मुस्लिमीन नहीं थी, ये तो बाकायदा आपने रजिस्टर करवाई है 1975 में। वो जमातुल मुस्लिमीन सहाबा को जमातुल मुस्लिमीन कहा गया है।
आपका कहना यह है कि अहले हदीस, आपने पहले क्या कहा कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमुल्लाह के लोग अहले हदीस मानते हैं, तो उनके फॉलोअर को अहले हदीस क्यों नहीं मानते? ये तो वही बात होगी ना। हम, हम ये भी कह सकते हैं कि आप लोग इम-, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह की बात करते हैं कि आप लोग इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के फॉलोअर को मुक़ल्लिद मानते हैं, तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह को मुक़ल्लिद क्यों नहीं मानते? यानी आप क्या कहना चाहते हैं कि जैसा इमाम वैसा फॉलोअर भी हो, यानी इमाम और फॉलोअर का जो, अ, इमाम जैसा होगा वैसा ठीक वैसे फॉलोअर भी होगा। यानी अगर इमाम मुज्तहिद है तो फॉलोअर भी मुज्तहिद है, इमाम मुक़ल्लिद है, यानी फॉलोअर अगर मुज्तहिद है तो इमाम भी मुज्तहिद है, फॉलोअर अगर मुक़ल्लिद है तो इमाम भी मुक़ल्लिद है। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि आप लोग इमाम हनीफा रहमतुल्लाह के मानने वालों को मुक़ल्लिदीन बोलते हैं, सबको कहते हैं मुक़ल्लिद, तो इमाम साहब को मुक़ल्लिद क्यों नहीं बोलते? इमाम हनीफा रहमतुल्लाह को मुक़ल्लिद क्यों नहीं बोलते? अगर फॉलोअर मुक़ल्लिद है तो इमाम हनीफा रहमतुल्लाह मुक़ल्लिद क्यों नहीं है? अगर आप कहें कि नहीं वो तो इस मुज्तहिद थे, तो जाहिर सी बात है वही मामला हमारा भी है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह को हम अहले हदीस बोलते हैं क्योंकि वो मुज्तहिद थे, वो किसी की तकलीद नहीं करते थे। तो जब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह मुज्तहिद हैं, वो किसी के मुक़ल्लिद नहीं है, तो भाई उनको, उनको हम कैसे जो है, अ, उनके फॉलोअर को और उनके जो फॉलोअर हैं उनकी तकलीद करते हैं, तो उनकी जो तकलीद करेंगे हम कैसे उनको जो है अहले हदीस बोल देंगे? हाँ, अगर कोई सब बराए नाम निस्बत रखता है, हम्बली कहता है कोई बराए नाम, लेकिन उसका मनहज उसका पूरा तरीका अहलुल हदीस का हो तो हम कहेंगे वो अहले हदीस है, भले उसकी, उसके नाम के साथ एक निस्बत, अ, जुड़ी हुई हो किसी भी वजह से, लेकिन अगर उसका अकीदा मनहज ये है कि हम तकलीद के कायल नहीं है और हम कुरान और हदीस को मुकद्दम करते हैं, सहाबा कराम के फ़हम को मुकद्दम करते हैं, सलफ के फ़हम को मुकद्दम करते हैं, अकीदे में भी और फ़िक़्ह में भी, दोनों में भी, अकीदे में भी और फ़िक़्ह में भी हम सलफ को, सलफ के फ़हम को मुकद्दम करते हैं। अगर किसी का ये अकीदा हो, अगर वो अपने आप को हम्बली कहे, शाफी कहे, कोई भी कहे, तो हम कहेंगे इस निस्बत का कोई मतलब नहीं है, असल जो इसका मनहज है वो अहलुल हदीस है। लेकिन अगर कोई तकलीद करता है तो भले वो अपने आप को इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से जोड़े, हम उसे अहले हदीस नहीं बोल सकते हैं। अगर वो मुक़ल्लिद है तो हम उसको अहले हदीस नहीं बोल सकते हैं। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह इसमें कोई शक नहीं कि वो अहले हदीस है, लेकिन अगर उनकी तरफ अपने आप को मंसूब करने वाले, अपने आप को मंसूब करने वाले अगर उनके तरीके के मुताबिक अहलुल हदीस रहेंगे तो हम कहेंगे अहलुल हदीस, वरना उनके फॉलोअर को हम अहले हदीस नहीं कहेंगे। आप इमाम हनीफा रहमतुल्लाह के अपने आप को फॉलोअर समझते हैं, बरेलवी को बरेलवी क्यों कहते हैं भाई? हाँ? बरेलवी हजरात को क्यों नहीं आप हनफी बोलते हैं, बरेलवी क्यों बोलते हैं उनको? हाँ? वो बरेलवी कैसे हो गए? आप देवबंदी कैसे हो गए? ये पहले तो सब हनफी थे ना, ये देवबंदी बरेलवी कैसे आ गए? ये होगा ना कि भाई आप कहेंगे उनके बारे में कि उन्होंने इमाम हनीफा रहमुल्लाह की राय से अलग हो गए, इसलिए अब उनको आपने अलग टाइटल दे दिया बरेलवी, उन लोगों ने आपको अलग टाइटल दे दिया देवबंदी। हम्म क्यों? क्योंकि दोनों को लग रहा है ना कि ये दोनों, बरेलवी को लग रहा है कि देवबंदी हजरात इमाम हनीफा रहमुल्लाह की राय से हटक गए, टाइटल बदल दिया। आपको लग रहा है कि वो लोग इमाम साहब की राय से हटक गए, आपने टाइटल बदल दिया। तो हमको लग रहा है कि बहुत सारे हम्बली जो तकलीद करते हैं वो इमाम हनीफा रहमुल्लाह की राय से भटक गए, तो हम उनको मुक़ल्लिद कहेंगे, हम उनको मुक़ल्लिद कहेंगे, हम उनको अहले हदीस नहीं कहेंगे। और सबसे बड़ी बात, जो बंदा खुद नहीं कहता कि मैं अहले हदीस हूँ, हमको क्या बड़ी उसको अहले हदीस बोलने की है? आप कहते हैं आप उनको अहले हदीस क्यों नहीं बोलते? हम क्यों अहले हदीस बोले भाई? उसको वही नाम पसंद है, हम मुक़ल्लिद मुक़ल्लिद, हम काहे जबरदस्ती उसको अहले हदीस बोलेंगे? आपको आप कहोगे कि मैं मुक़ल्लिद हूँ, आपको मुक़ल्लिद का नाम पसंद है, मुझे क्या पड़ी कि मैं आपको अहले हदीस बोलूँ? तो आप कह रहे हैं कि आप उनको अहले हदीस क्यों नहीं बोलते? अरे वो खुद अपने आप को अहले हदीस नहीं बोलते। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह अहलुल हदीस थे, मुज्तहिद थे, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उनकी, और अब देखें सारे अइम्मा ने मना फरमाया, कहा कि मेरी तकलीद मत करना, किताब व सुन्नत से जो बात साबित हो जाए उसको ले लेना। तो ये उनका मनहज था, ये उनका तरीका था, वो अहलुल हदीस थे। लेकिन जब उनके मानने वाले इस तरीके से हट जाएंगे, यानी उनके अंदर इज्तिहाद की सलाहियत होगी फिर भी इज्तिहाद नहीं करेंगे और तकलीद के बंधन में बंधे रहेंगे, तो हम उनको कैसे अहले हदीस बोल देंगे?
मिलता है, ये मुहद्दिसीन के लिए मिलता है, ये किसी मखसूस फिरके के लिए नहीं मिलता। फिर भी मैं अहले हदीस को अहले सुन्नत में दाखिल समझता हूं, मैं फिर भी उनको नहीं कहता कि जहन्नम में जाएंगे, लेकिन मैं कहता हूं कि आप कम अज कम इस चंद सौ साल पहले आप पैदा हुए हैं, आपकी जमात वजूद में आई, हम फिर भी आपको गले लगाने के लिए तैयार हैं।
कितनी कितनी चंद सौ साल पहले, कितनी अजीबो गरीब बात आपने कह दी कि चंद सौ साल पहले वजूद में आए हैं, फिर भी आप गले लगाने के लिए तैयार हैं।
और
हम्म? आप कब से वजूद में आए भाई? आपका तो डेट ऑफ बर्थ सबके सामने है कि आपकी निस्बत जाके खत्म हो जाती है इमाम हनीफा रहमुल्लाह पे, है? और हमारी निस्बत तो Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, और हमको आप कह रहे हैं कि ये मतलब सौ साल से आए हैं, हमको आप कह रहे हैं। और ये जो अहलुल हदीस का जो आपने तशरीह की है ना कि जो अहलुल हदीस जो किताबों में मिलता है उससे मुराद मुहद्दिसीन है, इसमें कोई शक नहीं कि मुहद्दिसीन का भी नाम अहलुल हदीस है, लेकिन अहलुल हदीस मुहद्दिसीन के साथ साथ जो हदीस के मैदान में है उनके साथ, ये इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने तशरीह कर रखी है, वो सौ साल पहले के हैं, इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने अपनी किताबों में तशरीह कर रखी है, इसके हवाले भी आपको दिए जा सकते हैं और किसी भी अहले हदीस आलिम से जाके पूछ लें, आपको ये सारे हवाले दे देगा। बल्कि अहले हदीस उलमा ने किताबें लिख रखी हैं, अहले हदीस के नाम पे जितनी किताबें लिख रखी हैं जाके उनको पढ़ें आप। आप दूसरों को कहते हैं कि उनके पास जवाब नहीं, खुद आपके पास जवाब नहीं है। आपने अहले हदीस का मुकदमा, आपने अहले हदीस का का दावा या अहले हदीस का जो मनहज है वो अहले हदीसों से नहीं लिया, अपने घर से लिया, आपने अपने घर में बैठ के आपने तय कर लिया कि अहले हदीस का ये मतलब होता है। तो आप इब्न तैमिया रहमतुल्लाह से आप सुने, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह खुद कहते हैं कि हम अहले हदीस से मुराद सिर्फ मुहद्दिसीन को नहीं लेते हैं, अहले हदीस से मुराद वो भी है जो तकलीद नहीं करते हैं और कुरान और सुन्नत पे अमल करते हैं, मुहद्दिसीन के मनहज पे चलते हैं। जैसे मुहद्दिसीन किसी के तकलीद नहीं करते हैं, मुत्तबीन होते हैं, ऐसे उनके मनहज पे चलने वाले, उनके अकीदे पे चलने वाले, उनके तरीके पे चलने वाले, ये सारे लोग अहलुल हदीस हैं। तो सिर्फ अहलुल हदीस वही नहीं है जो हदीस के मैदान में है, बल्कि अहलुल हदीस वो भी है जो उनके मसलक पर है, उनके मनहज पर है, उनके अकीदे पर है, वो भी अहलुल हदीस है। तो ये तशरीह आपकी है कि आप कह रहे हैं कि सौ साल पहले ये लो-, ये लोग आए हैं। अरे भाई बाद में तो आप आए हैं इसी हिंदुस्तान में। अभी मैं जैद भाई की एक वीडियो, अ, देख रहा था, हो सकता है, अ, अपलोड हो गई हो या होगी, उसमें जैद भाई ने एक मस्जिद दिखाई है वो बहुत पहले, बहुत पुरानी, अ, हिंदुस्तान में बन चुकी थी। अब मुझे नहीं मालूम, मैंने उसकी कोई रिसर्च नहीं की है, लेकिन जैद भाई से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर उनके पास इसकी रिसर्च है तो उसको बताएं, वाज़े करें, अगर मैं गलत हूं तो करेक्ट करें। कि वो मैंने जहां तक सुना ऐसा लगा कि मैं, मैं ये समझा, मुझे तो ये समझ में आया कि वो मस्जिद जो है जो सबसे पहले बनाई गई हिंदुस्तान में, उस वक्त तो ये, ये तकलीदियों का कोई वजूद ही नहीं था। तो वो, वो लोग किसको मानते थे, वो कब के थे? तो हिंदुस्तान में कौन पुराना, आप पुराने हैं कि अहले हदीस पुराने हैं? तो अहले हदीस की मसाजिद तो कई सौ साल पहले यहाँ से यहाँ पे मौजूद है। आप कह रहे हैं सौ साल पहले, सौ साल, कई सौ साल पहले अहले हदीस का आसार यहाँ पे मौजूद है, और आप जो है वही मतलब जाहिलों की तरह से जो इल्जाम लगाते हैं, घर में बैठ के कुछ भी बोल देते हैं कि सौ साल, सौ साल बाद ये लगे। और आप, आपकी तारीख क्या है? हम्म? देवबंदी, आप देवबंदी अपने आप को कहते हैं ना, ये देवबंदी कब से आया? आप तो, आप तो हनफी, आप कहेंगे, आप तो हनफी भी कहते हैं और फिर कहते हैं देवबंदी। अगर आप हनफी थे, इमाम हनीफा रहमतुल्लाह की तरफ निस्बत करते तो देवबंदी लाने की क्या जरूरत थी? ये अपने आप को देवबंदी बोलने की क्या जरूरत थी? ये देवबंदी कब से है? हम्म? <laughs> भाई जब, जब से ये, अ, जो आपका इदारा बना है तब से ये देवबंदी है। हाँ, इसका मतलब देवबंदी हजरात का, बरेलवी हजरात का इमाम हनीफा रहमतुल्लाह से वो ताल्लुक नहीं है जो पहले पुराने अहनाफ का था। बहरहाल अगर आप ऊपर जाएं भी तो आप एंड हो जाएंगे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पर पहुंचकर, लेकिन हमारी निस्बत Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है। हमारे, हमारी निस्बत कभी टूट नहीं सकती। हम, हम, हमारा आखिरी, हमारा आखिरी सिलसिला वहीं पे जाके खत्म होता है Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इसलिए हम नए नहीं हैं, हम सबसे पुराने हैं। हम बात करते हैं Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और हम, हम कहते हैं, हम फहम की बात करते हैं सहाबा किराम की, इसीलिए हम सल्फी कहते हैं। जो जमात अपने आप को सल्फी कहे उसको आप नहीं कहते, शर्म नहीं आती आपको? जो जमात अपना टाइटल रखे कि हम सल्फी हैं, सल्फी मतलब हम असलाफ को मानने वाले हैं, हम पुराने यानी सहाबा किराम को मानने वाले हैं, उस जमात के बारे में आप कहते हैं कि वो नहीं है। शर्म आनी चाहिए आपको इस तरह से गलत बातें लोगों के दरमियान फैलाते हुए कि जो अपना नाम ही में शामिल रखे हैं, अपने लक़ब में ये बात शामिल करके रखेंगे सल्फी है, आप उनको सौ साल पुराना बोलते हैं। Allah आपको हिदायत दे।
और हम सदियों से चले आ रहे हैं, आप हमें क्या कर रहे हो?
आप हमें गुमराह लोगों में दाखिल कर रहे हो। तो इस्लाम बहुत पहले बर्रे सगीर में आया है, जिस शक्ल में आया है वही शक्ल ठीक है, बात की चीजों पर एतमाद नहीं होता हमें। तो मैं एक बात करके
इस्लाम सबसे पहले इस्लाम सबसे पहले बर्रे सगीर में आया तो हनफी शक्ल में आया था। आप जाके रिसर्च कीजिए, तहकीक कीजिए। इस्लाम जब सबसे पहले आया है तो क्या वो हनफी शक्ल में आया है, शाफ़ी शक्ल में आया है, मालिकी शक्ल में आया है या हम्बली शक्ल में आया है?
बयान को खत्म
इस्लाम सबसे पहले आया है तो अहले हदीस का जो मनहज है, जो तरीका है, उसी शक्ल में आया है। अहले हदीस का कहना है कुरान हदीस माने, सहाबे किराम का फहम माने। इसी शक्ल में कुरान आया, इसी शक्ल में इस्लाम आया हिंदुस्तान में सबसे पहले। ये तो सब बाद में जब इस्लाम हिंदुस्तान में आया उस वक्त हनफी, शाफी, मालिकी किसी का कोई वजूद नहीं था। हिंदुस्तान तो जाने दे, पूरी दुनिया में कोई वजूद नहीं था। हिंदुस्तान की बात जाने दें, पूरी दुनिया में कोई वजूद नहीं था, पूरे वर्ल्ड में कहीं वजूद नहीं था, ना किसी हनफी का, ना किसी मालिकी का, ना किसी शाफी का, ना किसी हम्बली का था। तब हिंदुस्तान में इस्लाम आया है। इसलिए सबसे पुराना जो मसलक है, सबसे पुराना जो मनहज है, वो सहाबे कराम का मनहज है। हम उसी मनहज को मानने वाले हैं, उसी मनहज पे हम चलने वाले हैं। और ये जो बाद में अलग अलग फिरका बना के रखे हैं, इन लोगों की पैदाइश बाद में हुई है, ये बात के हैं। और हमारा अकीदा मनहज सबसे पुराना है, इसलिए हम ना हम अपने अपना लक़ब भी रखते हैं सलफी, मतलब सहाबे कराम के मनहज पर, उनके तरीके पे चलने वाला।
करता हूं। ये जो आठ का लफ्ज है ना, tarawee का लफ्ज है, ये आठ रकतों पर सादिक बोलो नहीं आता। बैहकी की हदीस है और भी रिवायतें इस बारे में कि असलाफ जब tarawee की नमाज पढ़ा करते थे, असलाफ से मुराद सहाबा ताबईन, तो चार रकतों के बाद आराम किया करते थे, तो इसलिए चार रकत को तरवीहा कहा गया। क्या कहा गया? तरवीहा। रौह से निकला है रौह। इस्तिराहत का लफ्ज सुना है आप लोगों ने? आराम। इस्तिराहत किसे कहते हैं? आराम। तरवीह आराम देना। राहत, राहत का लफ्ज तो और आसान है ना। अरे राहत का लफ्ज नहीं सुना? राहत किसे कहते हैं? आप कह रहे होंगे वो उसे कहते हैं हमारे मोहल्ले में रहती है। राहत कहते हैं आराम, रेस्ट, इस्तिराहत, राहत। रव्वहा युरव्विहु तरवीहन, बाबे तफील में जब जाता है आराम देना, तो तरवीहतुन, क्योंकि चार रकतों के बाद आराम करते थे तो उन चार रकतों को क्या कहा गया? एक तरवीहा, यानी रेस्ट है इसके बाद। अब तरवीहा का जो लफ्ज है ना, चार रकतों के बाद क्या हो रहा है? रेस्ट। It is called तरवीहा। सबको पता है चार रकतों को तरवीहा कहते हैं। दो तरवीहों को अरबी में कहेंगे तरवीहतान। क्या कहेंगे? जैसे रजुल का माना एक आदमी, रजुलान दो आदमी। अरबी में दो के लिए अलग लफ्ज इस्तेमाल होता है, दो से ज्यादा के लिए अलग। तो अगर ये आठ रकतें होती तो इनको मुहद्दिसीन tarawee ना कहते बल्कि तरवीहतान कहते या तरवीहतैन कहते। क्या कहते? दो तरवीहे।
और इनके बीच में वैसे भी रेस्ट की जरूरत पड़ती नहीं, ठीक है। चार रकत के बाद इमाम बैठता, बोलते चल भाई आगे जल्दी कर, जाना भी है घर में हमने। तो तरवीहतैन कहते इनको, मुहद्दिसीन tarawee नहीं कहते। और tarawee का लफ्ज है जमा, अरबी में जमा कम से कम अफराद कितने होते हैं उसके? तीन, तो कम से कम बारह रकतें होनी चाहिए। लेकिन tarawee भी जमा कसरत है, जमा किल्लत कसरत, जमा अक्सा कहते हैं जो बहुत ज्यादा जमा हो। तो पता है चार रकतें काफी ज्यादा हैं तो उनको tarawee कहा जाएगा। चार रकतें थोड़ी सी भी हो तो उनको tarawee, तीन चार रकतें अगर तीन दफा आएंगी तो उसको भी अला वजहिल कमाल हम पूरे तौर पर tarawee का लफ्ज उस पर सादिक नहीं आएगा। बात आ रही है समझ में कि नहीं आ रही है? समझ में सब आ रही है, लेकिन घुन्ने बन जाते हैं, घुमाते हैं। अब देखें ना यूट्यूब पे इसका जो बयान आएगा ना उसमें घुमाया हुआ होगा।
से पहले से मुफ्ती साहब ने तय कर दिया कि यूट्यूब पे जो बयान आएगा घुमाया हुआ होगा, यूट्यूब पे जो बयान आएगा घुमाया हुआ होगा। भाई सीधी सी बात है, आप कह रहे हैं कि ये लफ्ज आठ rakat पे सादिक नहीं आता, तो मारो लफ्ज को, मारो गोली, क्या इसे चिमटी हुई हो? ये बोलो लफ्ज गलत है ना। अगर आठ rakat tarawee पे सादिक नहीं आता है तो जो असल सुन्नत है उसको हटा दोगे या टाइटल हटा दोगे? भाई अगर नहीं सादिक आता है तो टाइटल लेकर ढो आप, हमें उसे क्या लेना देना, क्योंकि ये टाइटल tarawee का टाइटल Allah के रसूल Allah ताला का दिया हुआ नहीं है। कुरान में की tarawee का लफ्ज है नहीं है। Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी हदीस में tarawee का लफ्ज है नहीं है। किसी भी सहाबी, किसी भी सहाबी की से मनकूल किसी सही हदीस में tarawee का लफ्ज है नहीं। आपने बैहक़ी की एक रिवायत की तरफ इशारा किया, आपने पढ़ा नहीं, पता नहीं कौन सी रिवायत आपकी नज़र में है। एक रिवायत है मेरी नज़र में जिसमें जो है ये tarawee से मिलता जो है एक लफ्ज़ है, लेकिन वो सनद सही नहीं है। इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह ने नीचे लिखा है कि अगर ये इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह ने भी उस पर शक का ज़ाहिर, शक का इजहार किया, कहा कि अगर ये हदीस सही हो तो इसका मतलब यहीं से tarawee का लफ्ज़ निकला है, लेकिन इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह भी उस लफ्ज़ को सही नहीं मानते। और उसमें है क्या, उसमें अम्मा आयशा रज़ी Allah तआला अन्हा की वही रवायत है जो ग्यारह rakat की बात करती हैं। तो ग्यारह rakat की बात अम्मा आयशा रज़ी Allah तआला अन्हा ने बयान फरमाई है और वहीं पे tarawee से मिलता जो लफ्ज़ है। तो उन्होंने तो अम्मा आयशा रज़ी Allah तआला अगर उस रवायत को सही माने तो, हमारी नज़र में तो रवायत सही नहीं है, अगर उस रवायत को सही माने तो अम्मा आयशा रज़ी Allah तआला अन्हा ने तो उसी पे tarawee का लफ्ज़ शादी जो है बिठा दिया कि वो tarawee है। तो बहरहाल tarawee का लफ्ज़ ना Allah ताला से, Allah ना कुरान मजीद से साबित है, ना किसी से हदीस से साबित है, ना सहाबे कराम में से किसी सहाबी से साबित है। इसलिए जब ये लफ्ज़ ही बाद में बना हुआ है तो अगर ये लफ्ज़ किसी सुन्नत पर सादिक नहीं आता है तो उससे क्या लेना देना भाई, उस लफ्ज़ को वहां से हटाओ। अगर उस लफ्ज़ के मुताबिक कोई चीज नहीं मिल रही है तो जो चीज है असल सुन्नत से साबित है वो असल होगी, ना कि वो लफ्ज़। वो लफ्ज़ अपनी जगह से हटेगा लेकिन असल चीज यानी कुरान और हदीस अपनी जगह से नहीं हिलेगा। अब आपने एक और लफ्ज़ बना के रखा ना, शब बारात, शब बारात ये लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ का जो मदलूल है, जो माना मतलब है, उसके ताल्लुक से कोई दलील मौजूद नहीं है। तो इस लफ्ज़ को अपने पीछे हटना होगा, ना कि हम कोई कुरान हदीस की कोई चीज़ बना के ला के डाल देंगे कि इस लफ्ज़ के मुताबिक कोई चीज़ हो। तो शब बारात इस लफ्ज़ को आपको विड्रा करना होगा अगर इसके मुताबिक कोई चीज़ नहीं मिल रही है तो, और हकीकत में कुछ भी नहीं है। इसलिए लफ्ज़ शब बारात आप लाख चिल्लाएं, फलां ने कहा, धमाके ने कहा, लेकिन जब उसकी दलील मौजूद है उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो ऐसे अगर tarawee का मतलब आप ये समझते हैं कि जो है इतनी सारी rakat हों तो तो इन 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 यानी आठ rakat को अगर tarawee नहीं tarawee पे ये लफ्ज़ साबित सादिक नहीं आता तो अपने अपने पास रखिए ना उस लफ्ज़ को, हमें उसकी जरूरत नहीं है, हमें लफ्ज़ tarawee की जरूरत नहीं है। जब सहाबा ने सलाह, हम सहाबे और सहाबा और ताबीन के फहम को मानते हैं, तो सहाबा ने जब उसको लफ्ज़ को नहीं इस्तेमाल किया तो हमें क्या जरूरत है इस्तेमाल करने की। पहली बात। दूसरी बात यह है कि देखिए खैरुल कुरून में भी कोई नामो निशान नहीं मिलता है कि किसी ने tarawee का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हो। आप कह रहे हैं कि बहुत सारी रकात पे tarawee का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, तो भाई जिन लोगों ने 20 नहीं 20 से भी ज्यादा पढ़ी है, 20 नहीं 20 से भी ज्यादा, 40 पढ़ी है लोगों ने, 36 पढ़ी है लोगों ने, बहुत बड़ी तादाद में रकतें पढ़ी है, तो उन लोगों ने उन रकात पे tarawee का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो आपने 20 पे कहां कहां से लाके फिट कर दिया? आपने कहा कि ये जमा है बहुत ज्यादा पे tarawee का लफ्ज़ सादिक होगा। अगर यही बात है तो 20 को भी tarawee मत बोलिए, आप बोले ना चालीस रही, चालीस पढ़ेंगे तब tarawee पढ़ेंगे, चालीस पढ़ेंगे उसके बाद tarawee पढ़ेंगे। तो जिन लोगों ने बहुत ज्यादा रकतें ईजाद की, उन लोगों ने अगर उन रकतों की यानी उस चीज को tarawee का नाम दिया है तो ये उनका मसला है, ये उनका मसला है कि उसको tarawee का नाम दिया। अगर आप आठ rakat को क़याम, चलो tarawee नहीं बोलते, ठीक है, आप क़यामुल लैल बोलो, हमें कोई जिद नहीं कि आप उसको tarawee बोलो, आप उसको क़यामुल लैल बोलो, हमें कोई जिद नहीं कि tarawee बोलो। ये दूसरी बात। तीसरी बात यह है कि अगर तरवीहा जो आप कह रहे हैं कि चार रकत पढ़ के आराम करते थे, अगर कोई आराम ना करे, चार रकत पढ़ने के बाद अगर कोई आराम ना करे तो क्या कहेंगे, वो tarawee नहीं है? आप मुझे ये बताएं मुफ्ती साहब, आप फतवा दें कि अगर कोई बंदा, आप कहते हैं कि tarawee का लफ्ज़ सादिक नहीं आएगा, ठीक है, आप कहते हैं क्योंकि tarawee में आठ रकत ग्यारह ग्यारह रकत में बार बार आदमी आराम नहीं कर रहा, हम कहते हैं कि बीस रकत भी अगर कोई पढ़ रहा है और वो हर चार रकत पे आराम नहीं कर रहा है, मुस्तकिल यानी कंटिन्यू पढ़ते जा रहा पढ़ते जा रहा, तो आप ये बताइए कि क्या उसे tarawee बोलेंगे या नहीं बोलेंगे? उस नमाज का क्या नाम रखेंगे? क्या उसको और नमाज का नाम रख देंगे? देखिए इमाम अहमद बिन हम्बल रहमुल्लाह से ये पूछा गया मसाइल अबी दाऊद, इमाम अबू दाऊद रहमुल्लाह जो उनके शागिर्द हैं, उनकी किताब है मसाइल अबी दाऊद, उसमें उन्होंने पूछा, वो कहते हैं कि समी तो अहमद, मैंने इमाम अहमद बिन हम्बल रहमुल्लाह से सुना, कि सुइला अन कौमिन सल्लु फी ramzan खम्स tarawee, कि हमने यानी मैंने सुना कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से पूछा गया कि कुछ लोग जो पांच तरवीहा पढ़ते हैं, यानी पांच चौक बीस, बीस rakat पढ़ते हैं, यानी पांच बार आराम करते हैं, तो पांच बार आराम करते हैं, तो पांच बार यानी चार चार पढ़ने के बाद आराम करते हैं, यानी पांच tarawee पढ़ते हैं, लेकिन लम यतरव्वहु बैनहुम, लेकिन वो यानी पढ़ते हैं, यानी tarawee का नाम दिया उसको, लेकिन बीच में वो आराम नहीं करते हैं। क़ाल ला बास, का कोई हर्ज की बात नहीं। यानी आप बताइए कि इतनी सारी rakat पढ़ते हैं लेकिन बीच में अगर वो आराम ना करें तो कहते हैं कोई मसला नहीं। तो ये जो बीच में आराम करने वाली बात है ना, यानी चार rakat पे आराम करने, क्या ये कुरान और हदीस में इसको लाजिम किया गया कि आराम करना? भाई इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह फतवा दे रहे हैं कि अगर कोई आराम नहीं भी करता है, उनसे पूछा गया कि कोई इतनी rakat पढ़ता है और बीच में आराम नहीं करता तो कोई मसला? कहते कोई मसला नहीं है। तो आप देखें कि वो न रखा, यानी वो शख्स जो 20 rakat पढ़ रहा है, हम 8 की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं जो 20 rakat पढ़ रहा है, अगर वो बीच में आराम ना करे तो क्या उसकी नमाज tarawee नहीं है? क्या उसको आप tarawee नहीं कहेंगे? और आगे बढ़े, एक और चीज, ये जो हमारी किताब है मसनून रकात tarawee, इसमें हमने सफ़ा नंबर जो है तीन सौ तिरासी, थ्री एट थ्री, इस पे मैंने इस शुबे का जवाब दे रखा है। ये जो आपने उठाया ना लफ्ज़ tarawee, इसमें हमने ये तफसील दे रखी है कि अगर मान भी लें कि नहीं जो है tarawee हर हाल में बोलना ही बोलना है, तो जो 11 rakat पढ़ते हैं उन पर भी tarawee का लफ्ज़ सादिक हो सकता है, अगर वो 4 rakat के बाद थोड़ा रुकते हैं। कि आपने कहा कि जमा में कम से कम 3 होना चाहिए, भाई ये किसने बता दिया आपको जमा में कम से कम 3 होना चाहिए? अगर 2 है, कोई चीज 2 है तो उस पर भी जमा का लफ्ज आता है। इस पे बहुत सारी तफसील आपको मिलेगी मेरी किताब में, लेकिन मैं सिर्फ एक मसले की तरफ इशारा करूंगा। सूरह निसा की आयत नंबर 11 है। Allah ताला फरमाता है फ़इल्लम यकुन लहू वलदुन व वरिसहु अबवाहु फलिउम्मिहि सुलुस फ़इन काना लहू इख़वतुन फलिउम्मिहि सुदुस। Allah ताला ये फरमाता है कि अगर किसी मरने वाले के भाई हों, इख्वा मरने वाले के भाई हों, तो माँ का हिस्सा कितना? 1/6। अब मुफ्ती साहब मुझे आप फतवा दीजिए कि एक आदमी मर गया, यहाँ पे जमा का लफ्ज है इख्वा, इख्वा जमा का लफ्ज है कि अगर मरने वाले के भाई होंगे तो मरने वाले की माँ का हिस्सा कितना? 1/6। अब अगर मरने वाले के 2 भाई हों, दो, तो उनकी वालदा का कितना हिस्सा होगा? क्या 1/6 नहीं होगा? यानी मेरे ख्याल से किसी भी चारों मजहब में किसी भी किसी से भी जाके पूछेंगे, चारों मजहब में अहले हदीस से या हनफी से किसी भी मुफ्ती से पूछेंगे तो वो कहेगा कि वालदा का हिस्सा 1/6। तो कुरान में इख्वा का है, जमा है, तो 2 के होने की वजह से आप 1/6 हिस्सा कैसे देंगे?
तो पता चला कि दो पे भी जमा का इतलाक होता है। तो अगर चार tarawee पढ़ के कोई आराम करता है, फिर चार पढ़ के कोई आराम करता है, तो इसको भी tarawee कहा जाएगा। समझ रहे? इसको भी tarawee कहा जाएगा क्योंकि दो बार आराम किया गया, दो पे भी जमा का इतलाक होता है। और एक बात यह है, मैंने अभी कहा थोड़ी देर पहले कि अगर कोई दो पे भी नहीं रुकता है, यानी मतलब आराम ही नहीं करता, सीरीज से मुसलसल पढ़, पढ़ते जाता है, तो भी आप ये नहीं कह सकते कि जो है वो tarawee नहीं पढ़ रहा है। और आप ना भी कहें तब भी कोई मसला नहीं, tarawee ना बोले, क़याम ramzan तो बोलेंगे ना आप उसको, आप उसको क़याम ramzan तो बोलेंगे ना, tarawee ना बोले कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो लफ्ज से आपने साबित करने की कोशिश की है, इसकी कोई हैसियत नहीं। इस लफ्ज से अगर बहुत ज्यादा, यानी अगर आपकी बात मान भी ले, हालांकि मैंने कुरान से मिसाल दे दिया कि दो पे दो पे भी जमा का इतलाक होता है, जमा का लफ्ज है जैसे इख्वा आया है दो पे, लेकिन चलो अगर हम आपकी बात मान भी लेते हैं कि दो पे जमा नहीं कह सकते, तो ज्यादा ज्यादा बात क्या होगी, ये होगी कि बाद में जब लोगों ने यानी ग्यारह rakat से ज्यादा पढ़ना शुरू किया, यानी ज्यादा बहुत ज्यादा पढ़ना शुरू किया ग्यारह rakat से ज्यादा, तो उन्होंने उनको आराम करने की जरूरत महसूस हुई, तो उन लोगों ने उसका नाम tarawee रखा। तो ये वही नमाज है जिसकी असल ग्यारह है, बाद में जब इसमें इजाफा किया गया तो उस इजाफे की वजह से ये टाइटल बना। तो जब उस बाद में उसका किसी वजह से उसका टाइटल बना, तो अब इस पूरी नमाज को जो असल नाम क़याम ramzan था उसका नाम लोगों ने <laughs> tarawee रख दिया। तो ये लोगों का जो दिया हुआ नाम है उस नाम से मसला साबित नहीं होता, उस नाम से शरई मसला साबित नहीं होता। तो बहरहाल खुलासा ये कि ये जो लफ्ज़ tarawee से आपने साबित करने की कोशिश की है और आप समझते हैं किसी ने इसका जवाब नहीं दिया, आप अहले हदीस की कोई भी किताब उठा के देखें, मेरे ख्याल से हर किताब में इस चीज़ की वजाहत मौजूद है कि लफ्ज़ tarawee से जो है ये मसला साबित होने वाला नहीं। आप हमारी किताब भी देख सकते हैं, उसमें भी पूरी तफसील मौजूद है।
अपनी तरफ से नहीं,
मैंने थोड़ी चीज थोड़ी सी वजाहत आपके सामने रखी है।
वो मुझे कह रहे थे ना उस बहस में, माल हम पूरे तौर पर tarawee का लफ्ज उस पर सादिक नहीं आएगा। बात आ रही है समझ में कि नहीं आ रही है? समझ में सब आ रही है, लेकिन घुन्ने बन जाते हैं, घुमाते हैं। अब देखें ना यूट्यूब पे इसका जो बयान है में कि मुफ्ती साहब आप दलील दो, जो दावा करे दलील उसके जिम्मे है। मैंने कहा दलील उसके जिम्मे उस वक्त है जब सामने वाले दावे का इनकार करे। मैंने सत्तार भाई को एक, मैंने कहा कि सत्तार भाई तुमने एक लाख रुपए लिए हैं, सत्तार भाई कह रहे हैं नहीं हाँ लिए हैं, तो मुझे क्या जरूरत है मैं गवाह पेश करूं कि दलील दूं? वो मान रहा है, तो ये सब मानते हैं,
कौन मान रहा है?
ये तो बस उलमा
मुफ्ती साहब कह रहे हैं, मुफ्ती साहब ये कह रहे हैं ना कि सब मान रहे हैं। क्या मान रहे हैं भाई? कह रहे हैं हमें दलील देने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं जरूरत? हम ये नहीं मानते कि tarawee का लफ्ज़ कुरान में है, हम ये नहीं मानते कि tarawee का लफ्ज़ हदीस में है, हम ये नहीं मानते कि tarawee का लफ्ज़ किसी सहाबी ने जो है इस्तेमाल किया। इसलिए बाद के लोगों ने इस्तेमाल किया है तो वो जाने, उनका काम जाने।
हम ये नहीं मानते कि अगर हदीस में, कुरान में इस्तेमाल होता tarawee का लफ्ज़, अगर हदीस में tarawee का लफ्ज़ आया होता, अगर सहाबे कराम रजी Allah ताला अन्हुम के ज़बान पे tarawee का लफ्ज़ आया होता, तो सब आप ये इस्तेमाल करते, तब इस तरह की बातें करते। लेकिन इस तरह की बातें बाद के लोगों ने की और बाद के लोगों ने पढ़ाया बीस, हम क्या इनकार करते? बाद के लोगों ने बीस पढ़ाया है, चालीस पढ़ाया है, उससे ज्यादा पढ़ा है। तो जिन लोगों ने चालीस पढ़ा, बीस पढ़ा, उन लोगों ने tarawee का नाम दिया, तो उससे हमको क्या लेने देना। लेकिन Allah के नबी ने ये नाम नहीं दिया है, सहाबा ने ये नाम नहीं दिया। तो आप ये ना, आप अगर ये समझते हैं कि सामने वाला तस्लीम कर रहा है, सामने वाला ये तस्लीम कर रहा है कि बाद के लोगों ने ये नाम दिया है, सामने वाला ये तस्लीम नहीं कर रहा है कि Allah उसके रसूल ने ये नाम दिया है या सहाबा ने ये नाम दिया है। सहाबा की के अकवाल में, अहादीस में क़याम का लफ्ज़ आएगा, सलातुल लैल, क़यामुल लैल, इस तरह की बातें आएंगी, क़याम का लफ्ज़ आएगी, खामा के का लफ्ज़ आएगा, सल्ला का लफ्ज़ आएगा, सलातुल लैल का लफ्ज़ आएगा, लेकिन tarawee का लफ्ज़ नहीं आएगा। tarawee का लफ्ज़ ये बाद के लोगों का दिया हुआ है और बाद के लोगों ने ये ये लफ्ज़ दिया है और बाद के लोगों ने जो है बीस rakat tarawee को भी tarawee कहा है, चालीस rakat tarawee को भी tarawee कहा है। और अगर बीच में तरवीहा नहीं होता है, आप कह रहे हो ना तरवीहा सादिक नहीं आएगा, अरे भाई अभी इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का कौल में पेश कर चुका कि अगर कोई बैठता ही नहीं है, अगर कोई आराम नहीं करता है, तो भी उसको जो है tarawee का नाम दिया जाता है। तो एक बार जब इसका बाद लोगों ने ये टाइटल दे दिया, tarawee का लफ्ज़ दे दिया, तो जिस वजह से दिया है वो वजह नहीं भी पाई जाती तो भी tarawee का नाम दिया जा रहा है। बीच में कोई बैठ के आराम नहीं कर रहा तो भी tarawee का नाम दिया जा रहा है। तो अगर ग्यारह rakat पे अगर हम मान भी लें कि ग्यारह rakat पे ये लफ्ज साबित नहीं आता है, क्योंकि इसी में आपने बढ़ा दिया रकतें, तो आपने उसको tarawee बोला, इसलिए इस नमाज को भी tarawee कहा जाएगा। जैसे बीस rakat को अगर कोई बीच में नहीं बैठता है, कंटिन्यू पढ़ता है, तो क्या उसका नाम tarawee नहीं कहेंगे? तो अगर उसमें सिर्फ चूंकि उसका उस नमाज का नाम उलमा ने टाइटल दे दिया, तो अब उसकी रकतें घटाएं या बढ़ाएं, बीच में बैठें या ना बैठें, बाहर सूरत उसका नाम tarawee रहेगा। मैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का कौल पेश कर चुका हूं कि अगर कोई तरवीहा नहीं करता है, आराम नहीं करता है, तो भी कोई मसला नहीं है, और फिर उसी सवाल जवाब में उसका नाम tarawee रखा गया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह, उन्होंने तो सलातुत tarawee का चैप्टर कायम किया ना, और रकतें कितनी बताई हैं? ग्यारह। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने भी ग्यारह rakat पे tarawee का लफ्ज का इतलाक किया है, ग्यारह पे। तो अब बाद के लोग कहते रहे, आप अपने आप जो है फतवा देते रहे कि tarawee का लफ्ज साबित नहीं आएगा, या आपकी नजर में साबित नहीं आएगा, इमाम बुखारी की नजर में तो हो गया ना साबित। इमाम बुखारी, और मैं शुरू में कह चुका हूं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह को इब्न हजर रहमतुल्लाह ने क्या कहा, इमाम दुनिया फी फ़िक़्हिल हदीस। तो जो पूरी दुनिया में फ़िक़्हुल हदीस के इमाम हैं, वो ग्यारह rakat क़यामुल लैल को tarawee का नाम दे रहे हैं। अब आज के चौदह सौ साल के बाद का कोई मुफ्ती ये कहेंगे tarawee का लफ्ज सादिक नहीं आता है, वो बोलता रहे, हमको क्या लेने देना, वो बोलता रहे। चौदह सौ साल के बाद का कोई मुफ्ती बोलता है कि ग्यारह rakat पे tarawee का लफ्ज सादिक नहीं आता, उसके बोलने से क्या फर्क पड़ता है अगर इमाम दुनिया फी फ़िक़्ह हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने tarawee का लफ्ज बोल दिया है ग्यारह रकात पे, तो उसके बोलने से क्या फर्क पड़ता है? तो बहरहाल ये दावा करना कि tarawee का लफ्ज सादिक नहीं आएगा, ये बेकार की बात है। और अपने मियाँ, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना कि सामने वाला मान रहा है, सब कुछ तस्लीम कर रहा है, ये आपकी खुशफहमी है, कोई तस्लीम नहीं कर रहा है। ये आपका दावा, ये आपका इस्तिदलाल, ये कोई तस्लीम नहीं कर रहा है। पूरी सराहत के साथ हम कह चुके हैं कि ये लफ्ज ना कुरान में, ना हदीस में है, ना सहाबा कराम के आसार में। बाद के लोगों ने इस नमाज को ये नाम दिया है और बाद लोगों ने ये भी कहा है कि अगर इसमें तरविया नहीं होता तो भी सलातु tarawee करेंगे। ग्यारह रकात को भी जो है tarawee कहा है। और कितने सारे अखबार आप हमारी किताब पढ़े, जिन जिन अइम्मा ने ग्यारह रकात को इख्तियार किया है, उस इख्तियार करने के बावजूद भी उसको tarawee का नाम दिया है। तो जब अइम्मा ने इसमें भी tarawee का इतलाक किया है तो आप कौन होते चौदह सौ साल के बाद कहने वाले कि नहीं उसको tarawee नहीं कहेंगे? और अगर नहीं कहे तो कहते रहे, अगर आपको टाइटल छीनना तो छीनते रहे। हम तो कहते हैं वो क़याम, क़याम ramzan है, आप tarawee ना भी बोले तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। बहरहाल जो असल नस है कुरान, असल नस हदीस, सहाबे कराम का असर, जो असल दलील है, उसमें ग्यारह रकात साबित है। ये नाम से कोई मसला साबित नहीं होता, असल जो चीज है वो मौजूद है वहां पे।
जिसने भी हदीस की किताबें पढ़ी उनको पता है कि तरवीह का लफ्ज इसलिए लिखा हुआ है इसमें। तो असलाफ से मस्जिद नबवी में, हरम में एक ramzan भी ऐसा
हदीस की किताब, बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही कि हदीस की किताब में लिखा हुआ tarawee, हदीस की किताब में लिखा हुआ tarawee है। तो हदीस की किताब में अभी मैंने बताया ना कि सही बुखारी हदीस की किताब है, कुरान के बाद सबसे बड़ी हदीस की किताब कौन सी है? सही बुखारी। सही बुखारी में ग्यारह rakat पे tarawee का लफ्ज लिखा हुआ है। सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने ग्यारह rakat पे tarawee का लफ्ज लिखा हुआ है, जाके खोल के देखे सही बुखारी। और अगर सही बुखारी समझ में नहीं आ रही है तो आप मुवत्ता इमाम मोहम्मद खोल लें। मुवत्ता इमाम मोहम्मद में जहां क़याम ramzan का चैप्टर है, नीचे अल्लामा लखनवी ने क्या लिखा, वो युसम्मा tarawee, इसका नाम, इस क़याम ramzan का नाम क्या है? tarawee. उसमें rakat कितनी है? ग्यारह। उसमें rakat कितनी है? ग्यारह। ये अल्लामा लखनवी उसको tarawee बोल रहे हैं, उसको tarawee का लफ्ज बोल रहे हैं। वो आ, आप बड़े हैं, आप उनसे ज्यादा बड़े हैं, ये या जो है आप उनसे ज्यादा, यानी फ़क़ाहत में और अरबी जुबान को समझने में आप अल्लामा लखनवी से भी बढ़ गए हैं। वो तो कह रहे हैं वो tarawee है, ग्यारह rakat को tarawee का नाम दिया उन्होंने, आप कौन होते कि नहीं इसको tarawee नहीं बोलेंगे? तो बहरहाल अइम्मा और मुहद्दिसीन जिस तरह से ग्यारह rakat से जायद जो जो लोग पढ़ते हैं उसको tarawee का नाम देते हैं, ऐसे ही अइम्मा मुहद्दिसीन फ़ुक़हा ने ग्यारह रकात वालों, ग्यारह रकात जो tarawee पढ़ी जाती है, ग्यारह रकात जो क़यामुल लैल पढ़ी जाती है, उसको भी tarawee का नाम दिया है। इसलिए आप इस लफ्ज से कोई इस, इस लफ्ज पे कोई इस्तिदलाल खड़ा नहीं कर सकते।
नहीं गुजरा जब से हजरत उमर ने 20 रकतें शुरू कराई हैं।
कि 20 rakat से एक rakat भी कम हुई, ज्यादा तो हुई है, कम बोलो नहीं हुई।
कैसे नहीं हुई भाई? वो असल सबूत ही नहीं है। 20 rakat सिरे से साबित ही नहीं है उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला अन्हु के दौर में, और आप कह रहे हैं कि उससे कम नहीं हुई है, 20 rakat से कम नहीं हुई। हालांकि उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला अन्हु ने जो रकात, जिस रकात पर लोगों को जमा किया वो 11 रकात है। और इसी तरह से कई हवाले आपके सामने रखे जा चुके। चलिए मैं कुछ और आपके सामने पेश कर देता हूँ, ये मेरी किताब में मौजूद है। ये सफ़ा नंबर आप देखें, आप ये कह रहे हैं ना कि कभी यानी आप इजमा की बोली बोल रहे हैं, आप ये दावा करना चाहते हैं कि इस पर इजमा हो चुका है। तो आइए मैं आपके सामने कुछ चीजें पेश करता हूँ। ये हमारी किताब है, सफ़ा नंबर 286, 286। अम्मा आयशा रजी Allah ताला अन्हा से जब सवाल किया गया तो उन्होंने भी 11 रकात बयान फरमाया। ये तो अम्मा आयशा रजी Allah ताला सहाबा में है, उनसे जब सवाल होता है तो 11 रकात बयान फरमाते हैं। उसके बाद उमर फारूक रजी Allah ताला अन्हु का देखें, उन्हों-, उन्होंने भी 11, आ, रकात इख्तियार की है और तमाम सहाबे कराम में से किसी ने भी इख्तलाफ नहीं किया। इसके अलावा इमाम मालिक रहमुल्लाह का कौल भी आपके सामने पेश किया जा चुका है कि उन्होंने भी 11 की तादाद जो है इख्तियार की है। इसके अलावा इमाम बुखारी रहमुल्लाह के बारे में बताया चु-, बताया जा चुका कि 11 की, की जो है <clears throat> 11 रकात की रवायत दर्ज करते हैं और किताब सलात tarawee में। इसके अलावा इमाम अबू बकर इब्न अरबी रहमहुल्लाह का मौक़िफ़ आप देख लें, उनकी किताब है आरिज़तुल अहवज़ी, उसमें भी वो कहते हैं वह सही अन युसल्ली इहदा अशरा रकअतन सलात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व क़ियाम, कि, कि सही बात यह है कि 11 रकात पढ़ी जाए, व अम्मा गैर ज़ालिका मिनल आदाद, और 11 से ज़्यादा जो अदद है फला अस्ल लहू, उसकी कोई असल नहीं है। और इसी तरह से इमाम अबू बकर, इमाम अबुल अब्बास, अ, अल कुर्तुबी रहमहुल्लाह का मौक़िफ़ है, उनकी किताब है अल मुफहिम, उसमें वो लिखते हैं वक़ाल कसीर मिन अहलिल इल्म, आप कहते हैं कोई नहीं, आप क्या कह रहे हैं कि कोई भी नहीं है। और इमाम कुर्तुबी क्या फरमाते हैं वक़ाल कसीर मिन अहलिल इल्म, कहते हैं कि अहले इल्म की एक कसीर तादाद ने, एक बड़ी तादाद ने कहा है <coughs> कि कितनी तादाद है, इहदा अशरत रकतन, कि 11 रकात। आप कहते हैं कोई नहीं है, या कह रहे हैं कि बहुत सारे हैं जो 11 रकात कहते हैं। अखज़म बिहदीसी आयशा रज़ी Allah अन्हा, हम आयशा रज़ी Allah तआला अन्हा की जो हदीस है उस पे जो है अमल करते हुए। इसके तरह बल्कि खुद जो हनफी उलमा हैं, अहनाफ हैं, उनमें से बहुत सारे लोगों ने इस बात को तस्लीम करके रखा है कि tarawee असल जो सुन्नत है Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो 11 रकात। हमारी इसी किताब में सफ़ा नंबर 293 से सफ़ा नंबर आप, अ, 297 देखेंगे, बड़ी तफसील है, इसमें सारे अहनाफ के नाम हमने गिना रखे हैं। ये हनफी उलमा है, ये सब ने इस बात को तस्लीम किया है कि 11 रकात ही ये सुन्नत है और 20 rakat वाली हदीस ज़ईफ़ है। इसलिए जो आपने ये कहा ना कोई नहीं, ऐसा नहीं है। कसीर मिन अहलिल इल्म, जिनको आप कोई नहीं बोलते ना, उलमा कहते हैं वो बहुत सारे लोग हैं। तो ये तो आपका दावा है कि कोई नहीं है, लेकिन जो अहले इल्म है वो कहते हैं बहुत सारे लोग हैं। इसलिए ये आपका दावा बेदलील है, उसकी कोई हैसियत
एक उम्मत इतनी बड़ी गुमराही पर 1400 साल से जमा हो गई।
तो मेरे भाई जो आपसे कुरान और सुन्नत के नाम पे बात करे ना, उसे बोले भाई ठीक है मैं कुरान और सुन्नत ही को मानता हूँ, मगर कुरान और सुन्नत की वो तशरीह जो इन मुज्तहिदीन ने की है उसको मानूंगा। जो 15वीं सदी के मौलवी कर रहे हैं तशरीह, मैं उसको बोलो नहीं, चाहे वो सऊदी हो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, आप ये कहना चाहते हैं कि कुरान और हदीस को तो मानो, लेकिन वो जो पंद्रहवीं सदी के मुज्तहिदीन तशरीह करें वो मत मानो। हम भी कहते हैं मुफ्ती साहब कहाँ के, पंद्रहवीं सदी के, इनकी तशरीह मत मानो। आपकी बात को आप ही भी फिट करता हूँ। आप कहते हैं कि पंद्रहवीं सदी के मुज्तहिदीन की बात मत मानो, इस बारे में हम आपसे मुत्तफिक हैं कि पंद्रहवीं सदी के मुज्तहिदीन की बात मत माने, चाहे वो इज्तिहाद करने वाला हनफी हो चाहे अहले हदीस हो। अब पीछे जाना है, कहाँ पीछे जाना है? आप कहते हैं अइम्मे मुज्तहिदीन, आप कहाँ पीछे ले जाते हैं? आप ले जाते हैं इमाम हनीफा रहमतुल्लाह तक, हम कहते हैं और पीछे ले जाओ सहाबे कराम रज़ी Allah अन्हुम तक, हम कहते हैं और पीछे ले जाओ उमर इब्न खत्ताब रज़ी Allah तआला अन्हु तक। आप इमाम हनीफा रहमतुल्लाह पे क्यों रोक रहे हैं? अगर अइम्मे मुज्तहिदीन की बात करते तो क्या सहाबा मुज्तहिद नहीं थे? क्या खुलफाए राशिदीन मुज्तहिदीन नहीं थे? तो अगर मुज्तहिदीन तक ले जाना है तो आप पीछे ले जाओ, हम तो भाई आपसे भी पीछे ले जाते। आप तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पर जाके रुक जाते हैं, हम कहते हैं उनसे भी ऊपर जाओ। और अगर इज्तिहाद लेना है तो सहाबे कराम का इज्तिहाद लो, सहाबे कराम का मुत्तफक अलैह इज्तिहाद, वो इज्तिहाद जिस पर किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है वो लो। तो अगर सहाबे कराम के ऐसे इज्तिहादात हैं जिनसे किसी का इख्तिलाफ साबित नहीं है, हम कहते हैं उसको लो। तो ये जो आप कह रहे हो कि पंद्रहवीं सदी का नहीं लेना है, चलो हम इसमें आपके साथ हो गए, फिर किसका लेना है? हाँ? अइम्मे मुज्तहिदीन का 500 साल पहले लोगों का लेना है, 600 साल पहले के लोगों को लेना है। जब आप कहते हो कि पंद्रहवीं सदी, तो पंद्रहवीं सदी से ऊपर, यानी अगर पंद्रहवीं सदी के बाद, यानी पंद्रहवीं सदी वालों का इज्तिहाद नहीं लेना है तो पंद्रहवीं सदी से बिल्कुल ऊपर चले जाओ, यानी सिर्फ सहाबे कराम का दौर है, तो उस दौर का जो इज्तिहाद है, उस दौर के लोगों का सहाबे कराम का जो अमल है, उनका जो फतवा है, उनकी जो सुन्नत है, उसको ले लो। हम कहाँ कहते हैं कि पंद्रहवीं सदी की किसी मौलवी का फतवा ले लो, हम तो कहते हैं सहाबे कराम रजी Allah तआला उनका जो फतवा है वो ले लो, उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला का जो फतवा है वो ले लो। तो हम आज के मुज्तहिदीन की तरफ नहीं बुला रहे हैं, हम सहाबे कराम रजी Allah तआला अन्हुम के इज्तिहाद, उनके अमल, उनकी सुन्नत की तरफ बुला रहे हैं, इसीलिए हम अपने आप को सलफी कहते हैं। तो आप ये लोगों को सिखा रहे हैं ना कि पंद्रहवीं सदी के लोगों का इज्तिहाद मत लेना। अरे भाई, हम तो इसीलिए अपने लक़ब में सलफी बोलते हैं कि हम सलफी हैं, ताकि सबको पता चल जाए कि हम आज के मुज्तहिदीन का नहीं लेते, हम जो सहाबे कराम के जो मुज्तहिदीन हैं वहां से हम अख़ज़ करते हैं, उनके इज्तिहाद को हम तरजीह देते हैं।
लोग कहते हैं सऊदी अरब में 8 रकतें हर जगह हो रही हैं, सऊदी अरब में आज हो रही हैं, 100 साल पहले के सऊदी अरब में 8 रकतें कहीं भी नहीं होती थी। तो ये कोई सऊदियों का कलमा थोड़ी हमने पढ़ा है कि जो सऊदी, सऊदी अरब में तो बहुत से लोगों की दाढ़ियाँ नहीं होती। तो क्या
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए देखिए सऊदी का कलमा आपने नहीं पढ़ा है, तो हमने क्या जो है ये मुक़ल्लिदीन का इमा का कलमा पढ़ा है? हमने कलमा किसका पढ़ा है आपने? सऊदी लोगों का कलमा आपने नहीं पढ़ा, फिर किसका कलमा पढ़ा आपने? इमाम हनीफा रहमतुल्लाह का कलमा पढ़ा आपने, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह का कलमा आपने पढ़ा है, अइम्मे मुज्तहिदीन का कलमा आपने पढ़ा है।
आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा ना, Allah की बात मानो, Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानो, और इन दोनों की समझ अगर लेना है तो सबसे पहले नबी के शागिर्द सहाबे कराम उनकी लो। तो वही बात तो हम tarawee के मसले में भी कह रहे हैं कि हमने कलमा नबी का पढ़ा है, Allah के फज़ल करम से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिर्फ ग्यारह rakat साबित है, उससे ज्यादा कुछ भी साबित नहीं है। और अगर फहम की बात करें तो सहाबे कराम से बेहतर फहम किसका हो सकता है? और उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला ने ग्यारह rakat ही पर सबको जमा किया, इसके खिलाफ किसी भी सहाबी ने कोई एतराज नहीं किया, ना इसके बरखिलाफ किसी सहाबी की कोई सही सनद से रिवायत मौजूद है। इसलिए हम भी कहते हैं कलमा लोगों का मत पढ़ो, कलमा नबी का पढ़ो, नबी ने जो सिखाया उनका कलमा पढ़ो और नबी के सहाबा ने जो समझा है वैसे समझो।
मतलब दाढ़ी का इनकार कर दोगे आप? तो हमने फॉलो करना है इमाम मालिक को, इमाम अहमद बिन हम्बल को, इमाम शाफी को। ये बड़े बड़े मुहद्दिसीन थे, मुज्तहिदीन थे, खुलफाए राशिदीन को, खुलफा।
सहाबे कराम क्यों क्यों बोल रहे हैं? सहाबे कराम का नाम क्यों नहीं ले रहे हैं? आप इमाम मालिक को फॉलो करें, कहाँ इमाम मालिक को फॉलो कर रहे हैं आप? आप ये कह रहे हैं कि कई सालों तक यहाँ पे tarawee हो रही थी, आप उसका हवाला दे रहे हैं कि मक्का में कई सालों तक tarawee, यहाँ पे कई बातें देखिए आप गोल कर रहे हैं। पहली बात तो क्या ये हरमैन में बीस rakat tarawee हो रही थी, भाई पहले जो हो रही थी वो तो बीस से भी ज्यादा हो रही थी, तो आप बीस पे क्यों अटक गए, बीस को पर क्यों जम गए आप? अगर हरमैन में जो हो रहा था उसको मानना है तो वहां पे तो बीस से भी ज्यादा हो रही थी, उसको आप क्यों नहीं मानते? और दूसरी बात, आप एक तरफ कहते हैं कि वहां चार मुसल्ले कई सालों से चले आ रहे थे। अरे भाई, जब कई चारों कई सालों से चार मुसल्ले वहां पे गलत तरीके से जो है वहां रह सकते हैं, तो tarawee गलत तरीके से नहीं हो सकती है। अगर कई सालों से वहां चार मुसल्ले पड़े हुए थे, उसको खत्म किया गया, किसने खत्म किया? हम्बलियों ने खत्म किया, सऊदी हुकूमत ने खत्म किया। तो सऊदी हुकूमत ने अगर बीस rakat tarawee भी खत्म कर दिया तो कौन सा जुर्म किया उन्होंने, कौन सा गलत किया उन्होंने? तो आज आप लोगों को ये बता रहे हो कि इतने सालों से हो रहा था, अरे इतने सालों से चार मुसल्ले भी चले आ रहे थे, सऊदी हुकूमत ने उठा के फेंक दिया उसको, और इतने सालों से बीस rakat भी चली आ रही थी, खत्म कर दिया उसको, और बीस rakat बाद में शुरू हुई वहां पे, उससे पहले बीस से भी ज्यादा छत्तीस चालीस रकतें हो रही थी। और उससे पहले उससे पहले उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला के दौर में जब उन्होंने इमाम मस्जिद नबी का इमाम मुतय्यन किया था सहाबा को, तो उस टाइम हरम में उस टाइम हरमैन में कितनी कितनी tarawee हो रही थी? आठ rakat tarawee, यानी वित्र समेत ग्यारह rakat tarawee. तो वही कह रहे हैं सबसे पीछे जाओगे अगर जाना है ना, हमारे असलाफ की जो पहली पीढ़ी है सहाबे कराम, वहां देखेंगे तो सहाबे कराम के दौर में हरमैन में सिर्फ और सिर्फ आठ rakat tarawee यानी वित्र समेत ग्यारह rakat tarawee हो रही थी, इसी जगह पे ग्यारह rakat tarawee हो रही थी। बाद में जब बढ़ाई गई तो सिर्फ बीस नहीं उससे भी ज्यादा बढ़ा दी गई, और बाद में फिर बीस हुई, और बाद में सब ये मसला बदलते गया, बाद में तो वहां पे मुसल्ले भी कायम हुए। तो ऐसे मुसल्ले आप खुद कहते हैं मुसल्ले गलत, और आप खुद कहते हैं कई सौ सालों से मुसल्ले वहां पे जमे हुए थे, तो कई सौ सालों से चार मुसल्ले वहां पे हो सकते हैं जो कि आप गलत मानते हैं, तो कई सौ सालों से सुन्नत के खिलाफ वहां पे tarawee क्यों नहीं हो सकती है? तो हम क्यों उसमें फॉलो करें? आप चार मुसल्ला कहते हैं गलत है, तो हम कहते हैं बीस रकात tarawee भी नहीं होना चाहिए, वही वही तादाद होनी चाहिए जो Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मस्जिद नबी में जो Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तादाद में रकात tarawee पढ़ाई थी वही तादाद होनी चाहिए। उस मस्जिद नबी में उमर इब्न खत्ताब रज़ी Allah तआला अन्हु के हुक्म से सहाबा कराम ने जिस तादाद में tarawee पढ़ाई थी वही तादाद होनी चाहिए। हम कहते हैं उसी को बेहतर बेहतर समझना चाहिए, उसी को अफजल समझना चाहिए। किसी को और पढ़ना अपना इज्तिहाद हो जाए, अपने घर में पढ़े, लेकिन उस मरकजी जगह पर वही तादाद होनी चाहिए जो सुन्नत रसूल से साबित है, जो सहाबा कराम से साबित है।
राशिदीन के दौर में कोई एक रिवायत दिखा दो आठ रकतों वाली, कोई एक रिवायत। हाँ, जो हज़रत उमर से मुवत्ता में मनकूल है उसका जवाब मैंने दे दिया, उसके अलावा कहीं दिखा दो।
आप कोई एक रवायत दिखा दो। आप कह रहे हैं कि मुअत्ता की जो रवायत है जवाब दे चुके, क्या जवाब दिया आपने? आपने कहा मुस्तरब, यही कहा ना आपने, लेकिन ये इस्तिराब का शिकार कौन हुआ? हिम्मत है तो बताओ, नाम लो। आपने जो जवाब दिया उसका जवाब मैं भी दे चुका हूं, और आप क्या कह रहे हैं कि कोई एक रवायत बताओ। आप ये कहना चाहते हैं ना कि उमर इब्नुल खत्ताब रजी Allah तआला अन्हु के अलावा कहीं और कूफा में, बसरा में, यमन में, यहाँ पे कहीं किसी और जगह आप कोई एक रवायत दिखा दो। अरे भाई, किसी और जगह आप बीस rakat भी दिखा दिखा दो, आप किसी जगह बीस का दावा दिखाओ। जब खलीफा खलीफा से, जब मरकजी जगह से कानून पास हो गया, ये ऑर्डर आ गया कि ग्यारह rakat पढ़ना है, ये कहां से ऑर्डर आया? ये कूफा से नहीं आया ऑर्डर। क्या आप कहोगे सिर्फ कूफा के लिए होगा? ये जहां पे सेंट्रल हुकूमत है, जहां पे मरकजी हुकूमत है, जहां पे खिलाफत है, उमर इब्न खत्ताब रजी Allah जो खलीफा है वो ऑर्डर पास कर रहे हैं कि ग्यारह rakat tarawee पढ़ाई जाए, तो जाहिर बात है उनका ऑर्डर सिर्फ मदीना के लिए रहेगा, उनका ऑर्डर पूरे आलम इस्लाम के लिए रहेगा। इसलिए अब आपकी जिम्मेदारी है कि कूफा में, बसरा में बीस rakat दिखाओ। आपको किसने बता दिया कि उमर इब्न खत्ताब रजी Allah ने जो हुक्म दिया था वो उस हुक्म पे अमल सिर्फ मदीना में हो रहा था? यानी मदीना के बाहर जो कूफा बसरा वो लोग आठ rakat tarawee नहीं पढ़ रहे थे, वो लोग वित्र समेत ग्यारह rakat tarawee नहीं पढ़ रहे थे, वो बीस पढ़ रहे थे। किसने बताया आपको बीस पढ़ रहे थे? आप बड़े ही मतलब बड़े ही इत्मीनान के साथ और बहुत बड़ी खुशफहमी के साथ कह रहे हैं कि अरे भाई उसके अलावा पूरे आलम इस्लाम में, कूफा में, बसरा में, फला में कितना हो रहा था, कितना हो रहा था, किधर दलील है?
के दौर में ramzan में
आप हवा में बात कर रहे हैं। कूफा आप साबित कर दें कि उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला ने जब ग्यारह rakat पढ़वाई तो ऐन उसी वक्त दूसरे शहरों में बीस हो रही हो, ये कहाँ लिखा हुआ है? किस किस किताब में लिखा हुआ है? कौन सी रवायत में मौजूद है? ये कहीं नहीं, सिर्फ आप हवा में बात कर रहे हैं, ये सिर्फ आप हवा में बात कर रहे हैं, इसलिए इसकी कोई हकीकत नहीं। सही बात यह है कि उमर इब्न खत्ताब रजी Allah तआला ने जो हुक्म दिया था उस वो मरकजी जगह पे हुक्म दिया था, ये खलीफा का हुक्म था, उनकी तालीम थी। अब बगैर दलील के कोई ये नहीं कह सकता कि फला स्टेट में इसके खिलाफ किया गया। अगर आप दावेदार हैं कि फला स्टेट में फला जगह इसके खिलाफ हुआ तो आपको सबूत देना पड़ेगा, वरना बाय डिफॉल्ट जो खलीफा का ऑर्डर था, जो हुक्म था, उसी के मुताबिक हम ये मानेंगे कि तमाम पूरे आलम इस्लाम उसी को फॉलो कर रहे थे। अगर उसके बरखिलाफ आपका दावा है कि किसी स्टेट में उसके खिलाफ हुआ तो आप इसका सबूत पेश कीजिए।
आठ रकतों से जमात से नमाज किसी ने पढ़ी हो तो नहीं है कुछ भी इसमें। तो इसलिए जो तरीक़ा सदियों से तवातुर के साथ चला आ रहा है वो कितनी रकतों का है? बीस रकतों का। तो इस उसी को फॉलो करना चाहिए। तो दूसरा काम आपने ख़ानदानी क्या करना है, Tarawee पाबंदी से पढ़नी। समझ में आ रही है बात?
एक बात इन्होंने कही कि तवातुर से चला रहा, अस्तगफिरुल्लाह, तवातुर से चला रहा, ये 20 रकात तवातुर से आ रहा। ये आपका, यानी आपने अभी आंख खोला है, अपने दौर में ये देख रहे हैं, आप इसको तवातुर बोल रहे हैं। इस तवातुर को आप साबित कर दीजिए, Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में साबित कर दीजिए, आप सहाबा के दौर में साबित कर दीजिए, आप साबित कीजिए कि सहाबा कराम रज़ी Allah अन्हुम के दौर में यही तरीका हो रहा था, आप साबित कीजिए कि ताबीन के दौर में हो रहा था। ये बाद में अगर कोई चीज चल पड़ी और उसमें तवातुर का सिलसिला हुआ, यानी कई लोग उस पर अमल करते रहे, उसकी कोई हैसियत नहीं, तवातुर मुनक़ते नहीं होना चाहिए। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, बच्चा जब पैदा होता है तो उसके कान में अजान दी जाती है। कुछ लोग दाएं कान में अजान देते हैं, बाएं कान में इकामत कहते हैं, कुछ लोग अजान देते हैं। ये जो अमल है ना, ये अमल तवातुर के साथ होता चला आ रहा है, तवातुर के साथ, यानी बहुत, यानी हर दौर में होता चला आ रहा है। लेकिन इमाम मालिक रहमतुल्लाह के दौर में पहुंच के सिलसिला टूटा हुआ दिखता है। यानी इमाम मालिक रहमतुल्लाह से मिलता है कि वो इसके इनकारी थे, वो इसको नहीं मानते थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह वो इसके कायल नहीं थे। अब इमाम मालिक रहमतुल्लाह से ऊपर इसकी कोई, कोई सबूत नहीं मिलता है, इसकी कोई सनद नहीं मिलती है। तो ये बाद में अगर किसी ने कोई चीज़ शुरू की है और वो तवातुर का सिलसिला चल पड़ा तो हम कहेंगे मुनक़ते तवातुर है। ये तवातुर थे, लेकिन शुरू कहाँ से, स्टार्ट कहाँ से हुआ है, बाद में शुरू हुआ ना। तो बाद में नस्ल दर नस्ल वो चीज़ तवातुर पकड़ गई, तो उसकी कोई हैसियत नहीं है। असल चीज़ है कि नबी के दौर से, सहाबा के दौर से वो चीज़ तवातुर के साथ आ रही हो, तो सहाबा के दौर से अगर वो चीज़ तवातुर के साथ आ रही हो तब उसको कबूल किया जाएगा। लेकिन अगर सहाबा के बाद में कोई चीज़ शुरू हुई और फिर वो तवातुर के साथ जा रही है तो उसका कोई एतबार नहीं होगा, जैसे पैदा होने वाले नौमौलूद के कान में अजान देने का मसला है। और इसी तरह से खुद आप देख लें, ये जो चार मुसल्ले की आपने इमाम दी है, चार मुसल्ले की आपने मिसाल दी है, ये भी तो तवातुर से चला आ रहा था, कितने सदियों से ये आ रहा था, लेकिन उसकी कोई हैसियत नहीं, उसको कोई नहीं मानता, आप खुद नहीं मानते, आप खुद कहते हो गलत है, जबकि सालों साल वो चला आ रहा था, तवातुर के साथ वहां पे चला आ रहा था, लेकिन आपने कहा वो गलत है, एक दिन आया उसे खत्म कर दिया गया। तो तवातुर अहदे सहाबा से होना चाहिए। अगर तवातुर की सनद सहाबा तक नहीं पहुंचती है, बाद में कोई चीज शुरू हुई और तवातुर के साथ जा रही है, उसकी कोई हैसियत नहीं। इसलिए लफ्ज़ तवातुर से लोगों को कंफ्यूज ना करें कि तवातुर से चला आ रहा है।